बिल्कुल बेसिक लेवल से। तो grammar का क्या मतलब है जब हम एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम की बात करते हैं, ये आप जान चुके हो। आ, पहली class में ही हमने डिस्कस भी किया था, पहली ये नहीं दूसरी class में, कि भाई grammar की समझ का मतलब दो बातों की समझ है, और वो दो बातें कौन सी हैं? आपके पास वर्ड सिलेक्शन और वर्ड प्लेसमेंट की समझ होनी चाहिए, ठीक है, जिसको हमने अच्छे से समझा भी कि भाई अगर हमें चार शब्दों में से एक शब्द चूज करना है, चाहे वो फिलर का क्वेश्चन है या हमें कुछ लिखना है या बोलना है, तो सही शब्द का चुनाव आप तभी कर पाओगे सही जब आपको grammar की समझ होगी, क्योंकि एक ही वर्ड के अलग अलग ग्रामेटिकल प्रोफाइल्स होते हैं। अब जैसे एक सिंपल सा सवाल <laughs> जो कि एक तरीके से लगभग हर बैच में मैं पूछ ही लेता हूँ, आपसे भी पूछ लेता हूँ, चेक कर लेते हैं कि अगर ये आपको चॉइस दे दी जाए, इंडिया इज अ डेमोक्रेसी और डेमोक्रेटिक, तो आप इसमें किसके साथ जाने वाले हैं? इंडिया इज अ डेमोक्रेसी और डेमोक्रेटिक, आप इसमें किस शब्द के साथ जाने वाले हैं? विमलेश, बुक जो है अभी एक बुक आ गई है मार्केट में, राइट, बहुत, और वो बुक ये है, ठीक है, आपको बता भी दूं मैं, ये Careerwillapp के पे में भी बुक का जो सेक्शन है वहां जा करके आप नीचे पहुंचेंगे तो ये बुक वहां अवेलेबल, वहां से भी आप ऑर्डर कर सकते हो या सिंपली फ्लिपकार्ट पे जा करके ऑर्डर कर सकते हो। तो ये एक प्रैक्टिस बुक है जिसमें पाँच हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन है डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन के साथ। लेकिन ये स्टैंडर्ड जो हमारे एसएससी वाले एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए ज़्यादा यूजफुल होगी। कारण ये है कि जो स्टैंडर्ड थर्टीन टॉपिक्स आते हैं आपके एसएससी के अंतर्गत, उन सभी को मैंने यहाँ पे दिया हुआ है, चाहे वो एरर डिटेक्शन है, सेंटेंस इंप्रूवमेंट है, वॉइस नरेशन, फिर आप बात करो वोकैब की तो सिनोनिम के क्वेश्चन है इस बुक में, एंटोनिम है, वन वर्ड सब्स्टिट्यूशन है, राइट, IDIOMS PHRASES हैं, और उसके बाद आप बात करिए कॉम्प्रिहेंशन की तो वहाँ भी रीडिंग कॉम्प्रिहेंशन, पैराजम्बल्स और fill in the blanks, cloze test. तो ये थर्टीन टॉपिक से पाँच हज़ार से ज़्यादा क्वेश्चन इस बुक में अवेलेबल हैं, राइट। और इस समय आई थिंक फ्लिपकार्ट पे ये ढाई सौ रुपये में अवेलेबल है, ढाई सौ से तीन सौ के बीच में कुछ अवेलेबिलिटी है, तो आप इसको एक बार चेक कर लीजिएगा। बाकी जो बैंकिंग के लिए स्पेसिफिक बुक है उस पर काम चल रहा है, वो भी आपको जल्द मिल जाएगी। वो अस्मित वो फर्जी है, वो नहीं है। रेड कलर की जो बुक है ना, ये आरवाईपी पब्लिकेशन की, Rakesh Yadav readers publication, right, तो ये जो बुक है वही है ओरिजिनल बुक।
ठीक है, चलिए तो अब जरा डेमोक्रेसी डेमोक्रेटिक पे आ जाते हैं। डॉली और पल्लवी को डेमोक्रेटिक लग रहा है। प्रीति, प्रैक्टिस के लिए ये बैंकिंग के लिए मैं जो बुक पे काम कर रहा हूँ ना, उसमें हर एक चैप्टर के साथ कॉन्सेप्ट भी ऐड करूंगा। इसमें क्या है कि क्वेश्चन है और क्वेश्चन का सोल्यूशन है और एक्सप्लेनेशन है, राइट। कॉन्सेप्ट्स वाली बात नहीं, क्योंकि बुक फिर मोटी हो जाती है, इसका नाम ही प्रैक्टिस बुक है। लेकिन आपके लिए जो बैंकिंग की बुक पे काम करूंगा उस पर हर एक चैप्टर के कॉन्सेप्ट्स भी ऐड करूंगा। जैसे पैराजम्बल्स टॉपिक है तो पैराजम्बल्स पे आपको कम से कम एक डेढ़ पेज का ज्ञान मिलेगा। उसके बाद हम क्वेश्चंस पे आएंगे, फिर उन क्वेश्चन का सोल्यूशन और एक्सप्लेनेशन होगा। तो उस पर थोड़ा काम करना पड़ेगा। इतने सारे छोटे छोटे टॉपिक्स हैं बैंकिंग में, तो उस पर काम चल रहा है। चलिए जी, तो अब आ जाते हैं यहाँ पे। आपने बुक की बात छेड़ी तो मैंने बात कर ली। डेमोक्रेसी डेमोक्रेटिक दोनों जवाब आ रहा है। और आप देखिए, इससे आसान क्वेश्चन कुछ नहीं हो सकता, लेकिन मैं अपनी बात को बस प्रूफ कर रहा हूं कि अगर grammar की हमें कमांड होती तो हम सही शब्द का चुनाव करते। इंडिया is a democracy के साथ जाते हैं हम। कारण क्या है? कारण यह है कि डेमोक्रेसी जो शब्द है ना, ये आपका नाउन है, ये आपका नाउन है और आर्टिकल लगा हुआ है यहां, आर्टिकल नाउन के पहले आता है, जबकि डेमोक्रेटिक शब्द यहां पे गलत है, राइट, क्योंकि डेमोक्रेटिक शब्द की ग्रामेटिकल प्रोफाइल क्या है? एडजेक्टिव है। अगर यहीं पे हमें ये कहना होता कि India is a democratic country, तो इस बात से कोई दिक्कत नहीं होती। India is a democratic country, if you are making this statement, this is absolutely correct, there is no problem at all. Uh, अब कारण यहाँ पे स्पष्ट है, कारण ये है कि कंट्री जो शब्द है ये आपका नाउन है और नाउन के पहले आकर के विशेषण उसकी विशेषता बता रहा है। और मैंने पहले दिन भी ये सवाल किया था कि ऐसे सवाल आपको खुद से करने चाहिए थे बचपन से कि आखिर इसका कारण क्या है। एक तरफ हम पढ़ते हैं कि आर्टिकल्स का इस्तेमाल नाउन के पहले होता है और बिल्कुल ताज़ा ताज़ा क्लैरिटी भी हमने ले ली कि डेमोक्रेटिक एडजेक्टिव है, तो आर्टिकल कैसे लग गया? कैसे हम बोलते रहे कि she is a beautiful girl, भाई ब्यूटीफुल एडजेक्टिव है तो किस तरीके से बोला आपने आर्टिकल ए लगा करके she is an intelligent lady, कैसे आपने इंटेलिजेंट एडजेक्टिव उसके पहले एन लगा दिया? तो कारण वही है कि यहाँ एडजेक्टिव प्लस नाउन जो है ये मिल करके बन जाता है नाउन फ्रेज। बचपन वाला ज्ञान थोड़ा अधूरा था उस समय के लिए, शायद उतनी की जरूरत भी ना हो। इसको हम कहते हैं नाउन फ्रेज। तो आर्टिकल्स जो है ना वो नाउन और नाउन फ्रेज दोनों के पहले लगते हैं। तो आप देखिए, अगर grammar की समझ नहीं तो फिर यहाँ पे दिक्कत हो जाएगी। जबकि शब्द कहाँ से पनप रहा है, अगर हम देखें ये शब्द कहाँ से जन्मा है, डेमोक्रेसी, कल हम वो कैब की बात कर ही रहे थे।
तो डेमो जो शब्द है ना, ये अपने आप में रूट वर्ड है जिसका मतलब पीपल होता है, लोग, और क्रेसी का मतलब होता है रूलिंग, तंत्र, शासन का तरीका, राइट। बड़े सारे शब्द पूछे जाते हैं, अगेन बैंकिंग में नहीं, बट एसएससी वाले जो हमारे स्टूडेंट्स उनके लिए क्रेसी बड़ा इंपॉर्टेंट है। मेरे वो क्या स्पेशल बैचेस में हमेशा से हम करते रहे हैं, पैंतालीस पचास के करीब वर्ड निकल के आ जाते हैं क्रेसी से, हर तरह का तंत्र, शासन व्यवस्था जो है। अब डेमोक्रेसी के बाद और कौन-कौन से शब्द यहाँ पे पैदा हो रहे हैं, जिसको grammar की समझ है ना, फिर उसको कोई दिक्कत नहीं होगी, आप कैसे भी दे दो। डेमोक्रेटिक आ गया, डेमोक्रेटाइज आ गया, राइट, डेमोक्रेट आ गया और डेमोक्रेटिकली आ गया। There are five words from the same word actually. लेकिन क्या कहा हमने कि अगर grammar की पकड़ कमजोर है, यानी parts of speech की आपको अंडरस्टैंडिंग नहीं है, तो आपको ये लग सकता है कि सारे शब्द अलग-अलग हैं, या आप इवन एक सिंपल से सेंटेंस में इस शब्द को लगाने में गड़बड़ कर सकते हैं क्योंकि parts of speech की क्लैरिटी नहीं है। लेकिन अब कोई दिक्कत नहीं होगी जब आपके बेसिक्स क्लियर हो जाएंगे, इसीलिए हम grammar प्राइमर करते हैं। तो डेमोक्रेटिक जैसे पता लगा एडजेक्टिव है, आपको हो India is a democratic country. Democratise क्या हो गया, वर्ब हो गया। Government is trying to democratise everything, right, इस तरीके से। या that organisation is trying to democratise its resources. Democrat कौन है, ये कॉमन नाउन है। कॉमन नाउन का मतलब एक कॉमन वर्ड जो उस क्लास के सारे मेंबर्स के लिए इस्तेमाल होती है, उसे क्या कहोगे, कॉमन नाउन कहोगे। क्या हो गया अचानक इसको, ठीक है, उसे आप कहोगे common noun. So someone who got elected through the process of democracy, जो डेमोक्रेसी की प्रक्रिया के थ्रू चुन के आता है उसे हम क्या कहते हैं, that person will be called democrat. और democratically, this is a democratically elected government, this is the democratically elected government. इसका क्या मतलब है कि भाई ये जो है सरकार, ये जनतांत्रिक तरीके से, लोकतांत्रिक तरीके से चुनी गई है। तो डेमोक्रेटिक शब्द क्या हो गया, वो एडवर्ब हो गया। क्या हो गया पैनल को आज, व्हाट हैपेंड, तुम क्यों हैंग कर गए भाई, अच्छी भली class.
कोई है कोई एक्सपर्ट कमेंट सेक्शन में कैसे इस समस्या को रिजॉल्व किया जाए? क्या हो गया? चलिए अब सही हो गया ये ऑन ऑफ करके। तो डेमोक्रेटिकली जो है वो क्या हो गया, ये भाई एडवर्ब हो गया। ठीक है, अभी सब कुछ ठीक ठाक चल रहा है? Is everything all right now? Vimlesh, Sanket, Satyam, Naveen, Nishikant, Mohit, tell me. ध्यान से बातों को सुनना है, परेशान बिल्कुल भी नहीं होना है हमें आ, कि हमें नहीं पता है, नहीं पता है वो अभी तक की पढ़ाई का नतीजा है ना कि नहीं पता है। निंजा टेक्निक रीस्टार्ट, हाँ जी, तो अभी तक की पढ़ाई का ये नतीजा है कि ये सब बेसिक चीज़ें भी हमें नहीं पता है और इसीलिए हमें वोकैब भी मुश्किल लगती है। अब देखो, जिसको ग्रामेटिकल प्रोफाइल की समझ नहीं उसको ये लग सकता है कि पांच नए वर्ड हो गए, अंदाजा तो मुझे लग रहा है कुछ ना कुछ, बट कुछ तो है, वो सही शब्द का चुनाव नहीं कर पाएगा। तो इसीलिए यहाँ पे अगर हम देखें कुछ और, अगर मैं सेंटेंसेस दूं आपको, अभी ठीक है ना पूजा? अभी आपको क्लास मिल रही कि नहीं मिल रही? चलिए, तो जैसे कुछ और मैं सिंपल सिंपल से सेंटेंसेस दूं, ऐसे सेंटेंसेस जो आपने बचपन से सुने, saying practice makes a man perfect, किसके साथ जाने वाले हो आप? ए और बी और ए और बी की अगर मैं चॉइस आपको दूं तो कुछ शब्द आपको बचपन से परेशान करते रहे हैं, उनमें से एक शब्द ये भी है। बताओ मुझे फटाफट, ए बी लिखो जो भी लिखना है आप। जैसे भी आपको लग रहा है दोनों में ए लग रहा है तो कमेंट में बस ऐसे लिख दो, पहले में बी लग रहा है, दूसरे में ए लग रहा है, जो भी लग रहा है ऐसे लिखो आप, तो समय खराब नहीं होगा ज़्यादा हमारा। आइए आप अपनी पड़ताल कर लीजिएगा, मेरे लिए पढ़ना मुश्किल है, आपकी स्पीड ज़्यादा है कमेंट की। तो you should practice a test every day. अब ये कैसे पता लगेगा? जैसे सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट की हम बात करते हैं, बेसिक स्ट्रक्चर की, तो भाई शुड एक मॉडल वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब है, हेल्पिंग वर्ब के बाद हमें मेन वर्ब चाहिए। जहां एस लिखा होता है ये वर्ब होता है, और जहां सी लिखा होता है ये नाउन होता है। ये बात आपको ध्यान में रखनी है स्पेलिंग के बेसिस पे। तो यहाँ पे हमें वर्ब की जरूरत थी और यहाँ हमें नाउन की जरूरत है। तो प्रैक्टिस देखिए यहाँ पे नाउन है, practice makes a man perfect. तो कहने का क्या मतलब, जो कल मैंने आपसे बात की थी, कई बार इसलिए बोल रहा हूं कि ये जो नया नया अप्रोच है इसको दिमाग में आप बिठाएं। ग्रामर का काम क्या है? शब्दों को कैसे अरेंज करना है ये व्याकरण सिखाता है। कल दो तीन बार बोल चुका हूं अभी तक की क्लासेस में। सो ग्रामर का फंक्शन क्या है? How to arrange words in a sentence that is decided by the grammar of that particular language. So which practice will you go with, वो किसके ऊपर बेस्ड है? उसकी ग्रामेटिकल प्रोफाइल के ऊपर बेस्ड है। लेकिन अगर मैं खुद ही एक सेंटेंस में पहचान नहीं पाता कि नाउन क्या है, वर्ब क्या है, वो जो एक मैंने आपको छोटा सा इंस्टेंस सुनाया था कि एक एमबीए ग्रेजुएट, दो साल का वर्क एक्सपीरियंस, दो तीन साल का, और उनके हालात ऐसे थे कि उन्होंने खुद ही कहा कि सर आप एक सेंटेंस लिखो तो मैं पहचान नहीं पाऊंगा। तो मैं आपको वही तो कह रहा हूँ, ऐसा नहीं कि ये आ, किसी एक बच्चे का हाल है, ज़्यादातर लोगों का ये हाल है, क्योंकि पढ़ाई लिखाई रटने वाले तरीके से हुई, समझने से नहीं हुई। यहाँ पूरा फोकस समझने पे है। आइए वर्ड प्लेसमेंट के लिए भी दो एग्जाम्पल और ले लेते हैं आपके जानकारी के लिए जैसे मैं कहूं कि दिस बोर्ड इज वाइट और this is a white board, और आपसे सिंपल सा एक सवाल पूछ लूं कि मुझे बताओ भाई दोनों सेंटेंसेस में दिस क्या है, तो पहले वाले सेंटेंस का जो दिस है वो आपका डेमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है। डेमॉन्स्ट्रेटिव एडजेक्टिव है, कारण क्या है? क्योंकि बोर्ड नाउन है, बचपन से पढ़ा ना, नाउन प्रोनाउन की विशेषता बताने वाले को एडजेक्टिव कहते हैं। तो ये डेमॉन्स्ट्रेट कर रहा है, इशारा कर रहा है कि this, this board is white. लेकिन यहां पे आप देख रहे हो कि दिस के बाद वर्ब आ रहा है। वर्ब किसके बाद आता है भाई? सब्जेक्ट के बाद आता है। सब्जेक्ट बनता कौन है? नाउन या नाउन के बराबरी का कोई। कौन होता है नाउन के बराबरी का? प्रोनाउन, नाउन की जगह इस्तेमाल होने वाले शब्द। तो ये कोई नाम तो है नहीं, तो इसे क्या कहोगे? ये आपका डेमॉन्स्ट्रेटिव प्रोनाउन हो गया। दिस तो वही है, बट ये इसकी प्लेसमेंट तय कर रहा है कि भाई आ, इसका ग्रामेटिकल प्रोफाइल क्या होगा। जैसे हमने पहली क्लास में भी देखा था ना वो बिफोर का केस, कि बिफोर प्रेपोजिशन भी है, कंजंक्शन भी है और एडवर्ब भी है। वो तीनों तरीकों से काम कर रहा होता है। येट जो है वो कंजंक्शन भी है और वो एडवर्ब भी है। जैसे अब एग्जाम्पल मैं देता हूं आपको यहीं पे, उसके बाद हम शुरुआत कर देंगे बिल्कुल डेफिनेशन से। सारे Parts of speech आज की क्लास में हम ब्रश अप करेंगे, तो इसीलिए खुश हो जाओ अगर दिक्कत है आपको पहचानने में तो। हाँ जी, तो जैसे मैंने कहा कि ही हैजंट, ही हैजंट यानी has not completed, he hasn't completed the task yet, he hasn't completed the task yet. और दूसरा sentence, he is poor yet he is honest. अब शब्द तो वही है yet, बट उसकी प्लेसमेंट बदल गई है और प्लेसमेंट बदलने की वजह से उसका रोल डिसाइड होगा। हमें उल्टा काम अब करना, अभी तक हम सोचते थे कि हमें चीजों को रटना पड़ेगा <clears throat> कि येट कंजंक्शन होता है जो दो चीजों में विरोधाभास दिखाता है, आ, कि वो गरीब है फिर भी वो ईमानदार है, गरीब है तो थोड़ा बेईमान हो सकता था, यू नो, गरीबी है उसको। तो ये एक कॉन्ट्रास्टिंग इमोशन आपको दिख रहा है, ये कंजंक्शन होता है, ये ये होता है, दिस प्रोनाउन होता है, ऐसे रट रट के हम बैठे हुए थे। यहां मैं उल्टा काम कर रहा हूं, रटना सारा खत्म, अब रटने की जरूरत नहीं है। हम सारे Parts of speech का फंक्शन समझ लेंगे कि उनका रोल क्या होता है सेंटेंस में, और सेंटेंस पढ़ के रोल तो नजर आ ही जाएगा फिर, और रोल नजर आने के आधार पे हम उनका नामकरण करेंगे, राइट, उनकी लेवलिंग करेंगे।
तो यहाँ पे जो पहला वाला येट है ये आपका एडवर्ब है, एडवर्ब ऑफ टाइम आप कह सकते हो कि वह अभी तक नहीं पहुँचा, अभी तक वो अपना काम पूरा नहीं किया। He hasn't completed the task yet, वो अभी तक वो काम पूरा नहीं किया है, किसी स्पेसिफिक काम की तरफ आप इशारा कर रहे हैं। तो येट का मतलब जो होता है वो अभी तक या अब तक हो जाता है एडवर्ब के सेंस में। लेकिन वहीं येट कंजंक्शन के तौर पे दो विरोधाभासी बातों को जोड़ने के लिए इस्तेमाल किया जाता है, जैसे यहाँ पे आप देख रहे हैं, तो वही येट क्या है, कंजंक्शन है। अब कोई इसी तरीके से कहे कि I own this house, I own this house, और दूसरा सेंटेंस कि this is my own house, this is my own house. अब मैं आपको ये कहूँ कि भाई मुझे ये बताओ कि इन दोनों के ओन, दोनों ओन में क्या फर्क है, दोनों ओन की ग्रामेटिकल प्रोफाइल में क्या फर्क है। तो यहाँ पे ये सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट के बाद क्या आ गया, ये वर्ब आ गया कि मैं इस घर को ओन करता हूं, और this is my own house, यहाँ ये हाउस नाउन है, नाउन के पहले जो आ गया वो एडजेक्टिव है, और ये किस तरह का एडजेक्टिव है, इसको हम बोलते हैं इंफेटिक एडजेक्टिव, जोर डालने के लिए कि ये मेरा अपना घर है, this is my own house. और यहाँ माई भी जो है ना, ये आपका पजेसिव एडजेक्टिव हो जाता है मेरे के लिए। दो दो एडजेक्टिव यहाँ पे लगे हुए हैं, तो वही ओन वर्ब भी है, वही ओन एडजेक्टिव भी। ऐसे मैं एग्जाम्पल लिख सकता हूँ पूरी class में, बट अब हम चलते हैं अपनी समस्या के एहसास के बाद कि एक कॉम्पिटिटिव एग्जाम का जो एस्पिरेंट है, किसी भी एग्जाम की आप तैयारी कर रहे हो, I am not just talking about the banking exam per se, I am talking about in general sense, actually I am talking in general sense कि कॉम्पिटिटिव एग्जाम के एस्पिरेंट के लिए grammar, अगर वो कहता है कि मुझे grammar आती है तो उसके पास ये क्षमता होनी चाहिए। यही दो बातों की समझ, वर्ड प्लेसमेंट की समझ हो उसको कि वर्ड जब लगा रहे हैं तो क्या हो जा रहा है वो, और वर्ड सिलेक्शन की, यही तो दो काम करना है। कोई ये थोड़ी आपसे पूछ रहा है कि नाउन के नियमों को लिखें आप, स्कूल कॉलेज का एग्जाम नहीं है। बट नाउन करता क्या है, उसका फंक्शन क्या है, एडजेक्टिव करता क्या है, उसका फंक्शन क्या है, एडवर्ब करता क्या है, उसका फंक्शन क्या है, ये समझ आपको होनी चाहिए। तो चलिए, भूख लगने के बाद अब चलते हैं हम खाने की तरफ और grammar की मिट्टी को भुरभुरी करते हैं grammar प्राइमर के साथ। देखो, अंग्रेजी में या किसी भी भाषा के अंदर सबसे बेसिक एंटिटी क्या होती है? सबसे बेसिक एंटिटी होती है लेटर। हम बिल्कुल बेसिक से शुरू कर रहे हैं। लेटर का मतलब मैं लिख दूं यहां बी, डी, एफ, ये सब क्या है? ये आपके लेटर्स हैं। बहुत सारे लोग लेटर और अल्फाबेट शब्द में कंफ्यूज करते हैं, वो लेटर को अल्फाबेट बोल देते हैं। अल्फाबेट को हम कहते हैं वर्डमाला। तो अल्फाबेट अगर मैं A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z, मतलब ए से जेड तक आप जब प्रॉपर सीक्वेंस में इन लेटर्स को अरेंज करते हो तब हम उन्हें क्या कहते हैं? Then they are called alphabet, otherwise they are called letters, अक्षर।
अक्षर, उस शब्द, हिंदी शब्द का ही मतलब है कि उससे और छोटा नहीं हो सकता। तो सबसे बेसिक इकाई होती है अक्षर यानी लेटर। लेटर से अगला पड़ाव क्या होता है? अगला पड़ाव होता है वर्ड्स का, जहां पे हमारी दिक्कत है। अभी हम वर्ड्स पे ही फंसे हुए हैं, आगे की कहानी तो अभी दूर की बात है। हम नहीं पहचान पा रहे एक वर्ड को कि यार डेमोक्रेसी लूं, डेमोक्रेटिक लूं, डेमोक्रेटाइज लूं, नहीं समझ आ रहा है। एनर्जी लूं, एनर्जाइज लूं, एनर्जेटिक लूं, एनर्जेटिकली लूं, लग तो रहा है कि सब ऊर्जा के साथ संबंधित हैं, but which word I should go with, I am not pretty confident within myself. So that's the problem we face in general, whether it is related to writing or speaking for that matter. तो आज वो सारा कचरा साफ करेंगे हम। तो जब वर्ड की बात होगी तो यहां पे हम बात करेंगे पीओएस की, यानी Parts of speech की, जो आज की class में ही होगी। आज की class में हम Parts of speech कितने हैं आपको पता है, वैसे आठ होते हैं: noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction और इंटरजेक्शन। इन आठों में से जो पहले सात हैं, यानी noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction, इन सातों की अच्छी समझ आपको होनी चाहिए, यानी इनके फंक्शन की, इनके रोल की। मैं नहीं कह रहा इनके इनसे जुड़े नियमों को रटना है आपको, नहीं, इनकी समझ ले लेनी है, कोई मुश्किल काम नहीं है। क्या इनका फंक्शन है, क्या रोल है, तो ऑटोमेटिकली फिर आपकी समझ बढ़ जाएगी। इंटरजेक्शन जो है उसका कोई कॉम्पिटिटिव एग्जाम से एज सच कोई डायरेक्टली लेना देना नहीं, आपको पता है, बचपन में पढ़ा होगा, इंटरजेक्शन विस्मयादिबोधक अव्यय शब्द होते हैं जो खुशी, आश्चर्य, इस तरह की इमोशंस के लिए, ब्रावो, अलास, ये सब, हुर्रे, इस तरह के इमोशंस को व्यक्त करते हैं। लेकिन ये सातों चैप्टर्स की अच्छी समझ आपको चाहिए grammar बेस्ड किसी भी तरह के क्वेश्चन को करने के लिए। अब एसएससी में जैसे एरर डिटेक्शन सेंटेंस इंप्रूवमेंट आता है, मेरी बुक में मैंने वही दो टॉपिक दिए हैं, एक हज़ार पांच क्वेश्चन मैंने इन्हीं दो टॉपिक से दिए हैं, जो बुक की बात अभी मैं कर रहा था, प्रैक्टिस बुक की, एक हज़ार पांच, और उन एक हज़ार पांच क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन है प्रॉपर। जैसे हर चीज की मैं एक एक शब्द की एक्सप्लेनेशन अपनी class में देता हूँ, चाहे हम कुछ भी पढ़ रहे हो, grammar, वोकैब, कॉम्प्रिहेंशन क्यों है, कैसे है, तो वो अप्रोच आपको भी डेवलप करना है कि हम कभी भी तुक्के में कोई चीज ना ले लें कि हाँ ये होगा, बस मुझे लग रहा है, क्यों लग रहा है, क्यों होगा, क्यों नहीं होगा, ये सवाल पूछना जरूरी है। तो वर्ड, Parts of speech, सारे Parts of speech आज ब्रशअप करेंगे हम कि उनका क्या फंक्शन है। वर्ड के बाद जो अगली कड़ी आती है वो आती है फ्रेज की। फ्रेज एक्चुअली शब्दों का समूह होता है। अब हमने बचपन से क्या पढ़ा, शब्दों के समूह को वाक्य कहते हैं, लेकिन हर शब्द का समूह वाक्य नहीं होता, हर शब्द का समूह वाक्य नहीं होता, राइट। अब जैसे मैं अगर सिंपल सी इतनी बात कहूं कि you know your understanding and depth of on this subject, इसका क्या मतलब हुआ? तुम्हारी समझ और गहराई इस subject की।
या इस सब्जेक्ट के बारे में, जो भी चाहो हिंदी में बोल लो, इसके क्या पता लग रहा है? अब ये बस पता लग रहा है कि हाँ ये your depth and understanding on this subject सात शब्दों का समूह है, बट इसका कोई मतलब नहीं निकल रहा। आपको पूछना भाई क्या मेरी अंडरस्टैंडिंग और depth on this subject what, क्या बताना चाहते हो इसके बारे में, कम है, नहीं है, बहुत अच्छी है, क्या कहना चाहते हो? मतलब शब्दों का एक ऐसा समूह जिसका अपने में कोई मतलब नहीं होता, उसको हम फ्रेज कहते हैं, पद कहते हैं। और जब आप उस समूह को सेंटेंस में यूज करते हैं, और यही आपके रीडिंग का बैरियर है, दिक्कत है, जो हमने शुरू में बात की थी आ, पहली class के अंदर भी, दूसरी class में भी, कि हमें तो वो सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट पढ़ा हमने, Ram killed Ravan type sentence, Raj like Simran type sentence, कि राज लाइक करने वाला क्या कर रहा है, लाइक कर रहा है वो वर्ब हो गया, और किसको लाइक कर रहा है, सिमरन को लाइक कर रहा है, ये अंग्रेजी का सेंटेंस होता है। पर जब आपको इस तरह का सेंटेंस मिलता है कि भाई your understanding and depth on this subject is fantastic, तो आपको लग रहा होता है यार इज वर्ब है, उसके पहले सब्जेक्ट में क्या लिखूं मैं, क्या ये सब सब्जेक्ट है, क्या किसकी बात हो रही है, क्या your subject है? नहीं, ये पूरा का पूरा सेंटेंस का सब्जेक्ट, ये जो सात शब्दों का समूह है वो है। इसीलिए अब हम उसको नाउन नहीं कहेंगे, क्या कहेंगे, नाउन फ्रेज कहेंगे। आपने किसी को कहा कि your dress is your dress is beautiful, अब मैं आपको पूछूं कि सेंटेंस में सब्जेक्ट क्या है, क्या सब्जेक्ट है? तो यहां सब्जेक्ट ना तो सिर्फ योर है ना तो ड्रेस है, दोनों मिला के सब्जेक्ट है, तुम्हारा ड्रेस सुंदर है। वहीं आपने कहा I like your dress, तो अब लाइक यहां वर्ब हो गया, आई सब्जेक्ट हो गया, मैं लाइक करता हूं, क्या लाइक करते हो, क्या योर ऑब्जेक्ट है? नहीं। क्या ड्रेस ऑब्जेक्ट है? नहीं। दोनों शब्द मिल करके ऑब्जेक्ट है, योर ड्रेस, मैं तुम्हारी ड्रेस को लाइक करता हूं। तो ऐसा नहीं कि कोई रॉकेट साइंस है, हम डेली बेसिस पे बोलते हैं, बट उन चीजों को थोड़ा समझ लेना है कि भाई ये क्या चल रहा है यहाँ पे। अगर मैं सिर्फ कहूं योर ड्रेस, तुम्हारी ड्रेस, तो क्या है भाई तुम्हारी ड्रेस के बारे में बताओ कुछ, मैं योर ड्रेस बोल के चुप हो जाऊं। तो phrase is nothing but a group of words that does not have its finite verb, and because of this because of this problem it does not put forward the complete meaning. Hindi में बोल देता हूं, फ्रेज शब्दों का एक ऐसा समूह होता है जिसके पास अपना कोई वर्ब नहीं होता, और इस कमी की वजह से यह कभी पूरा मतलब नहीं बता पाता। पूरा मतलब ये तभी बता पाता है जब ये किसी सेंटेंस में इस्तेमाल होता है। अब आप सपोज डोमिनोज पिज्जा पे जाके, पिज्जा हट पे जाके ये बोले उनको कि three pizzas with extra cheese, counter पे खड़े हो गए, जाके बोल दिया आपने three pizzas with extra cheese, तो वो आपका चेहरा ही देखता रहेगा जो काउंटर पे खड़ा का है, भाई साहब क्या करना है three pizzas with extra cheese का, आपको यहाँ खाना है, पैक करके ले जाना है, किसी और के लिए पार्सल भेजना है, आपके मुंह पे मार दूं पिज्जा, क्या करना है?
तो कहने का क्या मतलब कि three pizzas with extra cheese, if you are making this much statement, ये पूरा मतलब नहीं बता पा रहा। वहीं पर अगर आप ये बोलोगे कि नहीं आई वांट टू हैव या I want to eat two pizzas with extra cheese, या ऑर्डर करना है, ये कर दो, पार्सल करना, जो भी है, पूरी बात आपको बोलनी पड़ेगी। तो इसको हम क्या कहते हैं? फ्रेज। फ्रेज के बाद जो अगली कड़ी आती है वो कही जाती है क्लॉज, राइट। अब आप इसको भी लेमैन के तौर पे कहते हो क्लॉज शब्दों का समूह है। भाई सब शब्दों के ही तो समूह है, सब शब्दों के समूह है। लेकिन क्लॉज फ्रेज से कैसे अलग हो जाता है? जो कमी फ्रेज में थी वो क्लॉज में दूर हो जाती है। फ्रेज शब्दों का समूह था लेकिन इसके बाद इसका वर्ब नहीं है, चाहे तुम दसियों वर्ड जोड़ जाओ कोई फर्क नहीं पड़ता, कोई फर्क ही नहीं पड़ता। आ, उसका पूरा मतलब तभी निकलेगा जब वो एक सेंटेंस में इस्तेमाल होगा। लेकिन क्लॉज क्या होता है? Clause is a part of a sentence but it does have its finite verb. ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे मैं कहूं कि ईश्वर, आ, ईश्वर ने यहाँ लिखा है सर मुझे इंग्लिश टू हिंदी करना सही नहीं आता, सब आ जाएगा, डोंट वरी ईश्वर। और जैसे मैं ईश्वर के ही नाम पे सेंटेंस बनाऊं कि Ishwar is an intelligent student but he could not perform well this time, full stop. Sentence की पहचान फुल स्टॉप का साइन होता है या मार्क ऑफ इंट्रोगेशन होता है इन जनरल, पीरियड का साइन इसीलिए उसको बोल रहे होते हैं। लेकिन अब आप देखिए इस एक सेंटेंस में दो क्लॉज हैं। पहला क्या है? Ishwar is an intelligent student but he could not perform well this time. अब बट के बाद एक अगला क्लॉज शुरू हो गया। तो यहां एक सेंटेंस को बनाने में दो क्लॉज इस्तेमाल हुए हैं। तो क्लॉज एक सेंटेंस का पार्ट होता है लेकिन फिर भी इसके पास अपना सब्जेक्ट और वर्ब होता है और इसीलिए पूरा मतलब बता पाता है। दोनों क्लॉज अपना मतलब बता रहे हैं। Ishwar is an intelligent student या सिंपली ईश्वर इज इंटेलिजेंट बोला आपने, इसका मतलब निकल गया, सब्जेक्ट भी है, वर्ब भी है, इज स्टेटिव वर्ब वहां पे। और उधर आपने कहा he could not perform well, उसका भी मतलब निकल रहा है, वो इस बार अच्छा परफॉर्म नहीं कर सका। लेकिन क्योंकि ये दोनों बातें कॉन्ट्रास्टिंग हैं, अगर कोई इंटेलिजेंट है तो आप ये उम्मीद करेंगे कि वो अच्छा परफॉर्म करे, तो इसीलिए आपने बीच में कंजंक्शन येट लगा दिया है। तो ये हो गया क्लॉज। और क्लॉज के बाद बारी आती है सेंटेंस की। जैसे अभी हमने एग्जाम्पल लिया कि सेंटेंस तो वो पूरा है ना, Ishwar is intelligent but he could not perform well, full stop, ये सेंटेंस है। लेकिन इस सेंटेंस के बनने में दो क्लॉजेज का इस्तेमाल हुआ है, तो इसीलिए सेंटेंस को मैं आखिरी कड़ी पर रख रहा हूं। तो अंग्रेजी, जैसे अभी ईश्वर ने कहा कि सर मुझे अंग्रेजी से हिंदी में करने में दिक्कत होती है, होगी ही ना, लंबा सेंटेंस समझ ही नहीं आएगा क्योंकि आप उसको तोड़ नहीं पाते। और अब आपको कोई दिक्कत नहीं है, आपको पता है कि यार एक सेंटेंस जो है ना, इसके पीछे इतनी सारी चीजें हैं। और हमसे जंपिंग कहाँ होती थी, हम कह लेते थे बचपन से पढ़ रहे हैं, शब्दों के समूह को, शब्दों के सार्थक समूह को वाक्य कहते हैं, ये डेफिनेशन हुआ करती थी, right. A meaningful group of words is called sentence या make sentence, something like that. But ये दो स्टेप हम जो है वो जंप कर जाते थे। बचपन में काम चल गया, डेफिनेशन उगल के चले आए स्कूल में पेपर्स पे।
बट अब जब when you read newspapers, magazines, lengthy sentences में आपको दिक्कत होती, क्योंकि ये दो स्टेप हम जंप कर जाते हैं और एक लंबे सेंटेंस के अंदर बहुत सारे फ्रेजेस और क्लॉजेस होते हैं। ठीक है, तो अब इसके बाद अब हम शुरू कर रहे हैं वर्ड्स की समझ, Parts of speech की समझ। और देखो इस समझ के साथ ही ये दोनों समझें जुड़ी हुई हैं, इस समझ के साथ ही दोनों समझ जुड़ी हुई है। जैसे हमने सिंपल से भी, जैसे मैं नाउन की बात करूं, बस अभी आपको एक रिलेशन नजर आ जाएगा, फिर हम सारे को समझना शुरू कर लेंगे। अब जैसे नाउन की बात करूं, कोई कितना भी अंग्रेजी नहीं आती इतना तो पता है नाउन सेंटेंस का सब्जेक्ट बनता है, कर्ता बनता है, ठीक है, तो और ऑब्जेक्ट बनता है, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, ये नाउन का काम है। एक सेंटेंस लिख भी देता हूं कि आपको कंपैरिजन समझ में आनी शुरू हो जाए। अब राज लाइक सिमरन जैसे था, मैंने बोला, तो यहां राज भी नाम है, noun is nothing but a naming word, और ये भी सिमरन भी नाम है। ये सेंटेंस का क्या है, ये सब्जेक्ट है और ये ऑब्जेक्ट है। सब्जेक्ट बोलते किसको है, काम करने वाले को या जिसके बारे में बात हो रही है उस सेंटेंस में, उसे सब्जेक्ट कहा जाता है। और जो एक्शन को रिसीव कर रहा होता है उसको हम ऑब्जेक्ट कहते हैं। ऐसा नहीं कि वर्ब के बाद लगा हर शब्द ऑब्जेक्ट होता है, जो एक्शन को रिसीव कर रहा है, अगर राज लाइक कर रहा है तो वो लाइकिंग कौन रिसीव कर रहा है, वो सिमरन रिसीव कर रही है। यहां एक शब्द था, लेकिन वहीं पे वहीं पे जैसे अभी हमने सेंटेंस की बात की कि your idea, your idea is excellent. अब यही गणित लगाओ। अब मैं अगर आपसे पूछूं कि सेंटेंस का सब्जेक्ट क्या है, इस सेंटेंस का सब्जेक्ट क्या है, तो यहां कोई एक शब्द तो है नहीं। आपको दिख रहा है यार इज जो है यहां पे ये वर्ब है, एक्सेलेंट यहां पे एडजेक्टिव है। अब देख रहे हो आप, अब कोई कहे नहीं वर्ब के बाद तो नाउन आता है वो ऑब्जेक्ट बनता, भाई जरूरी थोड़ी है, वो वर्ब के ऊपर डिपेंड करता है। जो एक्शन वर्ब होता है आपका एक तरीके से उस वो कौन रिसीव कर रहा है उसके लिए। अभी इज जो है वो स्टेटिव वर्ब की कैटेगरी में है, ये जो है स्टेटिव वर्ब की कैटेगरी में है, इसके साथ एडजेक्टिव आ रहा है। जैसे हम किसी को भी बोलते हैं he is smart, he is good, he is handsome, she is beautiful, something like that. लेकिन अब इस सेंटेंस का सब्जेक्ट क्या है, योर आइडिया। अब ये दो शब्दों का समूह बन गया और समूह बनने की वजह से अब हम इसे नाउन नहीं कह पाएंगे, क्या कहना पड़ेगा, अब हमें इसे नाउन फ्रेज कहना पड़ेगा। बस वही तो मैंने कहा कि कोई मुश्किल चीज नहीं है। अगर नाउन पहचानते हो तो नाउन फ्रेज भी पहचान लोगे, नाउन क्लॉज भी पहचान लोगे। आप एडजेक्टिव को पहचान लेते हो तो एडजेक्टिव फ्रेज, एडजेक्टिव क्लॉज सब पहचानना आसान है। अब इसी को अगर मैं सेंटेंस को ऐसे लिख दूं, आई लाइक योर आइडिया या आई अप्रिशिएट योर आइडिया। अब मैं फिर आपसे अगर पूछूं कि भाई मुझे ये बताओ, मुझे ये बताओ कि सेंटेंस का ऑब्जेक्ट क्या है, इस सेंटेंस का ऑब्जेक्ट क्या है? तो आई सब्जेक्ट हो गया, अप्रिशिएट वर्ब हो गया। मैं क्या अप्रिशिएट करता हूं? तुम्हारा विचार, योर आइडिया। तो अगेन ये दोनों शब्द मिल करके अप्रिशिएट के ऑब्जेक्ट हैं। कौन बनता है ऑब्जेक्ट भाई? नाउन बनता है, लेकिन एक शब्द होता तो मैं नाउन कहता, दो शब्दों का समूह है तो मुझे क्या पे कहना पड़ेगा? नाउन फ्रेज। और देखो यहां पे वही नाउन फ्रेज ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है, यहां पे वही नाउन फ्रेज जो है वो आपका काम सब्जेक्ट का कर रहा है। ठीक है, एक और सेंटेंस लिख लेते हैं। I understand, I understand what you are trying to say. Hindi अनुवाद करने में किसी को कोई दिक्कत नहीं है। मैं समझता हूं जो तुम कहना चाह रहे हो, यही तो हुआ इसका मतलब। अब अगर आप इस बात को आपको ट्रांसलेट करना है तो आपको कोई दिक्कत नहीं है। I understand what you are trying to say, लेकिन वही जब ये बेसिक्स आपको क्लियर हैं, प्राइमर, इसीलिए मैं बार बार इसको प्राइमर बोलता हूं। घर पे पेंटिंग से पहले, मेन कोट से पहले प्राइमर लगता है। सब्जेक्ट और वर्ब आ गया, काम खत्म। सब्जेक्ट वर्ब के बाद अब कोई पूछे मैं क्या अंडरस्टैंड करता हूं, तो ऑब्जेक्ट तो वही होता है जो इस क्या का कौन का जवाब हो रहा होता है। तो यहां इस जवाब में अब ये लिखा गया है, यानी what you are trying to say. अब एक वर्ड है नहीं, शब्दों का समूह है। अब शब्दों के समूह के लिए वो वर्ड ग्रुप है, अगर वो शब्दों का समूह है तो फ्रेज भी हो सकता है, क्लॉज भी हो सकता है। फर्क क्या बताया गया था? फ्रेज शब्दों का समूह होता है लेकिन उसमें कोई वर्ब नहीं होता, इसीलिए उसका पता नहीं लगता। वर्ब हो तब तो पता लगेगा, अच्छा हाँ ये पूरा का पूरा शब्द क्या काम कर रहा है। बट ऐसे रैंडम अगर वर्ड्स का ग्रुप है, चाहे दस वर्ड हो पंद्रह वर्ड हो, उसे फ्रेज ही कह रहे हो। लेकिन यहां पे देखो, what you are trying to say, what you are trying to say, यहां पे सब्जेक्ट भी है और वर्ब भी है, तो इसीलिए अब हम इसे क्या कह लेंगे, इसे इसे आप कहोगे नाउन क्लॉज। इसीलिए मैंने कहा कि एक बार फंक्शन पता लग जाए ना, चीजें बिल्कुल आसान हो जाती हैं। फिर अब आपको वो गणित समझ में आ गई। तो ऐसे ही जब हम अभी सारे parts of speech brush up करेंगे, नाउन का function, pronoun, adjective, verb, adverb, उसके बाद जब फ्रेज पे आएंगे ना, तो तीन तरह के फ्रेज आपको पहचानने हैं जनरली, मतलब प्राइमरीली नाउन, एडजेक्टिव, एडवर्ब। तो भाई अगर एक बच्चा पहचानता है कि नाउन का क्या रोल है एक शब्द के तौर पे, तो वो वर्ड्स का ग्रुप होगा तो भी पहचान लेगा, नाउन फ्रेज भी पहचान लेगा। उसी तरीके से हम जब क्लॉजेज में आएंगे तो वहां पे भी noun clause, adjective clause, adverbial clause होगा।
तो भाई अगर वो क्लॉज नाउन का काम कर रहा है, सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट बन रहा है, तो आप उसको पहचान लोगे कि हाँ ये नाउन क्लॉज है। चलिए साहब अब हम चलते हैं। ये गणित आपको समझ में आ गई कि सबसे बेस एक वर्ड है तो नाउन कहेंगे, शब्दों का समूह बिना वर्ब के है तो फ्रेज कहा जाएगा, और अगर क्लॉज हम तब कहेंगे जब उसमें सब्जेक्ट और वर्ब उसके पास है और जो काम कर रहा है उसके आधार पे यहाँ पे अंडरस्टैंड का ये ऑब्जेक्ट हो गया, राइट, ये अंडरस्टैंड का ऑब्जेक्ट हो गया। अब ऐसे ही मान लो एक सिंपल सा सेंटेंस हो ना, देखो कैसे आपके मासूम मन में चोट लगती है। अब जैसे यहां लिखा है what you said is unbelievable, unbelievable. अब एक बच्चा जो मतलब जिसने बचपन में grammar तो पढ़ी है, अब उसको लग रहा है यार ये कौन सी अंग्रेजी है, what you said is unbelievable. चलो एक बार ये तो समझ में आता है दिस इज सेड, ये तो हमने सुना पड़ा है, this is said by him, ये उनके द्वारा कहा गया है, इज के बाद सेड लगा हुआ तो नजर आता है हमें। अब वो सोच रहा है कि यार ये कौन सी अंग्रेजी है कि सेड के बाद इज लग गया। और मैं आपको बताऊं ऐसे मतलब इंजीनियर्स ने सवाल पूछे, ऑफलाइन क्लासेस की बात कर रहा हूं मैं, पांच साल पुरानी बात है, और वो एक class के बाद एक सज्जन निकलते हैं जो इंजीनियर हैं, तो तैयारी कर रहे हैं बैंकिंग के जॉब की, और वो मुझे कह रहे हैं कि सर ऐसा ही उन्होंने पूछा कि सर इज के बाद मैंने वर्ब की थर्ड फॉर्म देखी सर, ये कैसे पॉसिबल है सर, इट इज रिटन लिखा था, हमने तो बचपन में पढ़ा इज एम आर के साथ वर्ब में आईएनजी लगता है। तो मैंने इसीलिए अभी थोड़ी देर पहले क्या कहा, जब आप सोचना शुरू करते हो, पीछे का ज्ञान बचपन का ज्ञान कहीं डेटाबेस में अपना बल्ब जलाना शुरू करता है, तो आपकी फिर क्योंकि समझ तो रही नहीं, कुछ पीछे का था, अब उससे लड़ाई हो रही है आपके दिमाग की, तो फिर आप द्वंद्व में फंसते हो, परेशान होते हो। तो फिर मुझे उनके सर पे थोड़ी टपली देनी पड़ी, मैं कहा भैया जग जाओ यार, क्या बात कर रहे हो, पैसिव वॉइस भी पढ़ा था छठी सातवीं class में, एक्टिव पैसिव वॉइस छठी सातवीं class में ही, अब हो सकता है पहले भी आ गया, I don't know, मेरे टाइम पे तो उसी समय में था। छठी सातवीं class में एक्टिव पैसिव वॉइस भी पढ़ते थे, और पैसिव वॉइस में क्या था कि किसी भी टेंस का सेंटेंस हो, जब बात हम पैसिव वॉइस में कहते हैं तो वर्ब की थर्ड फॉर्म का ही इस्तेमाल होता है। इट इज रिटन बाई, ये उसके द्वारा लिखा जाता गया है। So he writes a letter, वही तो ऐसे सेंटेंस पढ़े आपने, वो एक पत्र लिखता है, letter is written by him, पत्र उसके द्वारा लिखा जाता है। तो इसके बाद रिटन तो आया, तब करा वो हो सर हाँ याद आ गया। तो ये चीजें आपको परेशान करती हैं। आप वही मैं कहा ना कि आप सोचोगे यार इज तो पहले सेड आता है, ये सेड के बाद इज कैसे आ गया, यहां तो सेड लिखा है यानी ये पास्ट टेंस में चला गया, उसके बाद फिर इज आ गया, फिर प्रेजेंट टेंस का कैसे हो गया, ये कैसे क्या खिचड़ी है। हमने तो बचपन में पढ़ा कि एक सेंटेंस में टेंस की यूनिफॉर्मिटी होनी चाहिए। तो ये सब मन में सवाल खड़े होते हैं, क्यों? क्योंकि ज्ञान अधूरा था, अब वो पूरा हो रहा है। अधूरा ज्ञान ज्यादा डेंजरस है, नहीं पता मुझे कोई दिक्कत नहीं है, सीख लूंगा भाई, आपको जैसे नहीं पता है तो परेशान होने की जरूरत नहीं हो, तो आप सीख लेंगे, लेकिन अधूरा पता होना ये बड़ा डेंजरस है। अब देखो व्हाट यू सेड, ये तुम्हारा नाउन क्लॉज हो गया भाई, ये नाउन क्लॉज है। क्यों नाउन क्लॉज कह रहे हैं? क्योंकि इस इज का कोई सब्जेक्ट पूछे कि व्हाट इज अनबिलीवेबल, कौन सी चीज अनबिलीवेबल है। अभी मैंने कहा सब्जेक्ट की परिभाषा क्या थी? काम करने वाला या जिसके बारे में बात कर रहे हो उसको सब्जेक्ट कहा जाता है। तो हम किसी चीज के बारे में बात कर रहे हैं कि ये चीज अविश्वसनीय है, तो कौन सी चीज अविश्वसनीय है? क्या अविश्वसनीय है? जो तुमने कहा वो अविश्वसनीय है। What you said is unbelievable. अब जैसे मान लो आप किसी को फोन पे ये बात कह रहे हो, वो इंसान कल किसी जगह पे कोई बात कह गया, आपको पता लगा, आज आप फोन करके उसको उससे बात कर रहे हो, आप कह रहे हैं भाई तुमने जो कल कहा ना वो उस पर भरोसा नहीं है मुझे, कैसे तुम कह गए? तो आप कोई सेंटेंस में आपको दिक्कत नजर नहीं आ रही। What you said is unbelievable. So what you said, यहां क्योंकि सब्जेक्ट और वर्ब है, you said लिया हुआ है, ये क्लॉज बन गया, ये क्लॉज बन गया। तो ये नाउन क्लॉज है जो कि सेंटेंस का सब्जेक्ट है। यहां तक सभी को बात समझ में आ गई? बहुत अच्छे से पढ़ रहे हैं आप, बात समझ में आ गई, हमारे चैलेंजेस समझ में आ गए कैसे सॉर्ट आउट होंगे। अब उसके बाद मैं फिर Parts of speech पे आता हूं। Yes और no, is everything all right? नजर आया हम कहां कहां फंसे थे, क्यों क्यों फंसे थे, क्या क्या दिक्कत थी? यस और नो? तब मैं चलूं सारे Parts of speech के फंक्शन को देखने। क्लियर हो गई बात? चलो अब बढ़ते हैं आगे, एक एक को पकड़ के चलते हैं Parts of speech का डिस्कशन। पीओएस यानी Parts of speech. देखो नाम से ही पता लग रहा है, यानी एक स्पीच का पार्ट, यानी अंग्रेजी में कुछ आप कहें या लिखें, वो शब्द इन्हीं आठों में से कुछ ना कुछ होते हैं। कौन है वो? एक बार लिस्ट कर लेते हैं। Noun, pronoun, adjective, verb, adverb, preposition, conjunction और इंटरजेक्शन। ठीक है भाई, वन टू थ्री, सारी कहानी अंग्रेजी की इन्हीं के आसपास घूमती है। आज अगर पूरा नहीं हो जाएगा, हो पाएगा तो कल पूरा हो जाएगा ये, और बेसिक्स आपको क्लियर हो जाएंगे। इसके बाद अंग्रेजी आपको सैटरडे संडे में पढ़ के देखना, चीजें आसान लगने लगेंगी। तो अब हम एक एक को पकड़ करके इनके फंक्शन को समझते हैं। ठीक है, अब हमारा जो फोकस है वो है functional aspect Functional aspect of POS. हम इनके डेफिनेशंस को एक बार ब्रशअप करेंगे और देखेंगे कि इस किस तरह का रोल निभाते हैं एक सेंटेंस में। रोल के आधार पर हम पहचान लेंगे कि भाई ये काम किस किस तरह का कर रहा है। तो अगर हम नाउन की बात करें तो नाउन की सबसे पहले डेफिनेशन क्या है? Name of anything can be called noun, और noun is nothing but a naming word. Noun कुछ और नहीं होता, नाम रखने वाला एक शब्द होता है। तो ये तो हो गई नाउन की परिभाषा। Nobody is going to ask you, but noun को हम पहचानेंगे कैसे? जो अभी हमें दिक्कत है, हम पहचान नहीं पाते, वही जब उसका रोल जानेंगे। तो रोल क्या क्या है भाई? सबसे पहला रोल नाउन का है कि ये सेंटेंस का क्या बनता है? सब्जेक्ट बनता है, सब्जेक्ट ऑफ अ सेंटेंस। दूसरा काम क्या होता है इसका? ये ऑब्जेक्ट ऑफ वर्ब बनता है। वर्ब को मैं थोड़ा और क्लियर लिख लूं, मेन वर्ब यानी जो एक्शन वर्ब है। और नाउन क्या काम करता है? नाउन सब्जेक्ट का पूरक भी बनता है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट जिसे हम कहते हैं, जो कंप्लीट करे वो कॉम्प्लीमेंट है, पूरक, कॉम्प्लीमेंट्री एंगल मैथ्स में ही पढ़ते हो आप। और क्या फंक्शन है नाउन का? नाउन जो है वो ऑब्जेक्ट का भी कॉम्प्लीमेंट बनता है, पूरक बनता है। कॉम्प्लीमेंट ऑफ ऑब्जेक्ट बोल लो या ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट लिख लो। इतने सारे फंक्शन हैं नाउन के। यानी अगर ऐसा रोल निभाता हुआ कोई शब्द हमें नजर आएगा तो हम उसे नाम क्या देंगे? ये नाउन का रोल निभा रहा है, एज सिंपल एज दैट। अब जरा इन दो शब्दों की एक बार पड़ताल कर लें, वैसे मौखिक तौर पर बता दिया है, दोबारा आपके दिमाग में बैठा देता हूं। देखिए, सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट की जब बात की जाए और हम बेसिक स्ट्रक्चर की बात करते हैं जो अंग्रेजी की वो एसवीओ जो हम बोलते रहते हैं, सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट, तो सब्जेक्ट कौन है? सब्जेक्ट एक तो हमें जो पता है डूअर है, डूअर यानी काम करने वाला, कर्ता जिसे कहा जाता है हिंदी में। और ऑब्जेक्ट कौन होता है? ऑब्जेक्ट को हम कर्म बोलते हैं, राइट। तो ये डूअर है और ये रिसीवर है। पहले तो ये बात जान लो, doer of what? Doer of action, यानी जो वर्ब हो रहा है यहाँ पे बीच में जो वर्ब है ना, इस वर्ब को करने वाला, इस काम को करने वाला सब्जेक्ट कहा जाएगा। और ये काम को जो रिसीव कर रहा है यानी उस एक्शन का प्रभाव जिसके ऊपर पड़ रहा है वो क्या है? वो उसका ऑब्जेक्ट कहा जाता है। तो पहले तो दिमाग से ये गलतफहमी हम निकाल दें कि वर्ब के बाद लिखा शब्द ऑब्जेक्ट होता है। हम उल्टी पढ़ाई करते हैं। अगर वर्ब के बाद लिखा हुआ सब्जेक्ट ऑब्जेक्ट होता है तो शी इज ब्यूटीफुल में ब्यूटीफुल ऑब्जेक्ट है क्या? अरे शी प्रोनाउन है, ब्यूटीफुल विशेषण है, इस वर्ब की कैटेगरी का शब्द है, स्टेटिव वर्ब है, ठीक है, लेकिन है तो वर्ब की कैटेगरी का। तो क्या वर्ब हमेशा एक्शन की बात करेगा? नहीं, वो किसी बीइंग का स्टेट भी बता सकता है, उसको डिस्क्राइब करने के लिए इस्तेमाल हो सकता है वो वो। और ऐसे हाल में उसके बाद एडजेक्टिव लगेगा। आपने कहा ही प्लेड वेल, सिंपल सा सेंटेंस, तीन शब्दों का। अब कोई रटा हुआ बच्चा कहे कि नहीं सर हमने तो बचपन से पढ़ा है सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट होता है, तो उस लल्लू लाल को पूछो ही प्लेड वेल में वेल ऑब्जेक्ट है क्या? हम्म?
अरे अगर आपने कहा कि he plays football, he plays cricket, he plays hockey, तो वहां पे ये ये सब नाम है खेलों के, वो ऑब्जेक्ट है कि क्या खेलता है, क्रिकेट खेलता है, हॉकी खेलता है, फुटबॉल खेलता है। यहां वेल ऑब्जेक्ट है क्या? अरे नहीं, उसने कैसे खेला, उसने कैसे खेला आप ये बता रहे हैं, और जो वर्ब को डिस्क्राइब करता है कि वो एक्शन कैसे हुआ है उसी को तो एडवर्ब कहते हैं। तो यहां ये वेल क्या है, ये एडवर्ब है। तो कोई वही वाली बात कि कोई लल्लू लाल कहनी सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट होता है सेंटेंस का स्ट्रक्चर। सर रटा हुआ ज्ञान बहुत घातक है, चीजों को समझना है। english में हर एक बात कॉन्टेक्स्ट पे डिपेंड करती, कोई चीज पक्की वाली बात नहीं रट के बैठ गए आप आंख मूंद करके। इस, इस ये पता होना चाहिए कि इसका फंक्शनल एस्पेक्ट क्या है। तो वर्ब के बाद हम एडवर्ब भी लगा सकते हैं भाई, स्टेटिव वर्ब के बाद एडजेक्टिव भी आ सकता है, वर्ब के बाद नाउन आ सकता है और वो ऑब्जेक्ट नहीं भी हो सकता है। आइए अब एग्जाम्पल ले लेते हैं। अच्छा हाँ, जरा इसकी एक और इंफॉर्मेशन आपको दे दूं। जैसे मैंने कहा कि सब्जेक्ट डूअर ऑफ एक्शन है, और दूसरी बात क्या बताई थी, about which sentence is written. इतनी बात और ध्यान रखो, उसको भी सब्जेक्ट ही कहते हैं। अब बहुत सारे लोग उस वाली गलतफहमी में होते हैं कि सब्जेक्ट का मतलब कर्ता, काम करने वाला। अरे अगर आपने ये कहा कि English is my favourite language, Sanskrit is my favourite language, Delhi is the capital of India, right, तो इन इन सेंटेंसेस में ये english, संस्कृत और दिल्ली कोई काम कर रहे हैं क्या? कोई एक्टर हैं, ये एक्शन करने वाले हैं, डूअर है? नहीं, ये वो शब्द हैं जिनके बारे में आप पूरे सेंटेंस में बात कर रहे हो। तो जिसके बारे में एक सेंटेंस लिखा होता है या कहा जाता है, उस शब्द को भी, क्योंकि अभी हम नाउन बोल की बात कर रहे हैं इसलिए मैं शब्द बोल रहा हूं, अगर वही शब्दों का समूह हो जाएगा तो उस फ्रेज को भी कहा जा सकता है। उस फ्रेज को आप नाउन फ्रेज कहोगे, उस शब्द को आप नाउन कहोगे और उस क्लॉज को नाउन क्लॉज कहोगे। जैसे अभी हमने कहा कि what you said is correct, कोई पूछे what is correct, तो उसका उस व्हाट का जवाब क्या है? What you said, जो तुमने कहा। ये ये क्लॉज है तो हम इसे नाउन क्लॉज नाम दे देंगे क्योंकि ये अब सब्जेक्ट का काम कर रहा है। लेकिन यहां what you said कोई एक्टर डूअर नहीं है, यहां जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं कि क्या करेक्ट है, जो तुमने कहा वो करेक्ट है। बात समझ में आ गई? तो अब ये गड़बड़ मत करना परिभाषाओं के अंदर और जो अपनी समझ के अंदर कि वर्ब के बाद लिखा हर शब्द ऑब्जेक्ट होता है। क्लैरिटी से समझ लो, जो वर्ब को रिसीव करेगा उसको आप ऑब्जेक्ट कहोगे। तो सब्जेक्ट और और ऑब्जेक्ट का तो जानते हैं आप, कई बार बात हो चुकी है अभी। आ, यहाँ पे भी आपको यहाँ कोई एग्जाम्पल नहीं लिखा है, वैसे पीछे हमने लिख रखा है बहुत सारे। राज लाइक सिमरन में राज क्या थी? राज सब्जेक्ट थी और आ, सिमरन ऑब्जेक्ट हो गई। अब ऑब्जेक्ट ऑफ प्रेपोजिशन, इसकी बात कर लेते हैं। देखिए प्रेपोजिशन शब्द क्या है? प्री पोजिशन, यानी जिसको आप पहले पोजीशन करो, जिसको आप पहले पोजीशन करो वो प्रेपोजिशन है। किसके पहले पोजीशन? नाउन प्रोनाउन के। प्रेपोजिशन की परिभाषा भी यही है, शायद याद आ जाए बचपन की पढ़ी हुई, कि preposition is a word that is placed before a noun और pronoun to show its relation with other words in the same sentence.
संबंध बोधक अव्यय कहते हैं हम इसको हिंदी में, कि प्रपोजिशन वो शब्द होता है जो किसी नाउन प्रोनाउन से पहले लग करके उसी सेंटेंस में इस्तेमाल हुए दूसरे नाउन प्रोनाउन के साथ या शब्दों के साथ उसका संबंध बताए। इसीलिए इनको संबंध बोधक, जो संबंध का बोध कराए, ज्ञान कराए आपको, उसे हम प्रपोजिशन कहते हैं। तो ऑब्जेक्ट ऑफ प्रेपोजिशन, ऑब्जेक्ट हमेशा क्या लगेगा, बाद में लगेगा। जैसे जो वर्ब के बाद आ रहा है, वर्ब को रिसीव कर रहा है, वो वर्ब का ऑब्जेक्ट है। तो वो प्रेपोजिशन जिसके बाद, प्रेपोजिशन के बाद जो लगा हुआ है वो प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, ठीक है। अब जैसे मान लो लिखा हुआ है कि he was running after Mohit, he was running after Mohit, यानी वो रन, मोहित का पीछा कर रहा था। तो अब यहां मोहित क्या है, आफ्टर के बाद आया है, नाउन ही तो है, नाम है, क्या काम कर रहा है, प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट है, एज सिंपल एज दैट। उसी तरीके से आप देखिए सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, सब्जेक्ट का पूरक। अब ये कैसे होता है? अब जैसे मान लीजिए मैंने यहां पे लिखा नीरज के नाम का इस्तेमाल करते हुए कि Neeraj is a student, Neeraj is a student, ठीक है। शिवानी इज एन इंजीनियर, ठीक है। कालीचरण जी कह रहे हैं बहुत मजा आ रहा है, बहुत अच्छी बात। चलिए कालीचरण जी का ही नाम लिख लूं यहाँ पे, कालीचरण इज अ डॉक्टर। अब देखो ऐसी सवाल तो बचपन से पूछे जाते रहे हैं, स्कूल के दिनों में भी छोटे छोटे थे, सिखाया भी जाता था, बेटा आपको कोई पूछे व्हाट इज योर फादर तो ये बताना my father is a doctor. तो अब आप खुद सोचो कि my father is a doctor जब आप बोल रहे हैं तो माई फादर अब क्या हो गया, नाउन फ्रेज हो गया। अभी फ्रेज पढ़ाया नहीं, लेकिन अब आपको समझ डेवलप हो चुकी है, क्योंकि सेंटेंस का सब्जेक्ट ना तो सिर्फ माई है और ना तो फादर, मेरे पिता एक डॉक्टर है, तो मेरे पिता सेंटेंस का सब्जेक्ट है, मेरे पिता के बारे में बात हो रही है, और सब्जेक्ट कहते ही उसे जो काम कर रहा है या जिसके बारे में बात हो रही, तो बात मेरे पिता के बारे में, तो दोनों शब्द मिल करके सब्जेक्ट है, तो हम उसे नाउन फ्रेज कहेंगे। बचपन से ये बोल रहे हैं my father is a farmer, my father is a soldier, my father is a doctor, engineer, professor, teacher, कुछ भी जो आप ये बोल रहे हो, जितने प्रोफेशंस के नाम हमने लिए, ये टीचर, डॉक्टर, इंजीनियर, फार्मर, ये सब क्या है, ये सब नाउन है। लेकिन क्या ये ऑब्जेक्ट का काम कर रहे हैं कि आप कहोगे नहीं sir SVO, subject verb object, is आ गया verb, my father is verb और डॉक्टर ऑब्जेक्ट है। नहीं भाई, वहां इज लिंकिंग वर्ब का काम कर रहा है, वो आपके पिताजी को उनके प्रोफेशन के साथ लिंक कर रहा है, वहां वो सब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन को कंप्लीट कर रहा है। और जो कंप्लीट करता है, कंप्लीट की स्पेलिंग में क्या आता है, P L E T E, वहीं से जन्म होता है कॉम्प्लीमेंट शब्द का, पूरक शब्द का। तो जो सब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन को पूरा करे उसे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कहते हैं। और क्योंकि नाउन वो काम कर रहा है तो हमने इस नाउन को क्या कहा कि नाउन सेंटेंस में सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का भी काम करता है।
ये सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का भी काम करता है। तो आप देखिए इस सेंटेंस में ये नीरज, शिवानी, कालीचरण, ये सब क्या है, सेंटेंस के सब्जेक्ट हैं। और ये जो शब्द लिखे गए हैं ये भी नाउन है, ये सारे के सारे शब्द आपके नाउन है, लेकिन क्या ये ऑब्जेक्ट है? नहीं, ये सभी के सभी एग्जाम्पल किसके हैं, ये सब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन को कंप्लीट कर रहे हैं, तो हम इन्हें कहेंगे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट, हम इन्हें कहेंगे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट। कोई मुश्किल नहीं है, बचपन से बोल रहे हैं, बट समझ में नहीं आता था। अपने से भी मन में सवाल पूछते हैं तो लगता है कि चलो ठीक है ना, चल तो रहा है काम। लेकिन शायद आपकी मुलाकात पहली बार हुई हो किसी ऐसे सफाई कर्मचारी से जो सारे दुख दर्द जानता है आपके अंग्रेजी के और उनको दूर कर रहा है। इसमें आपकी भागीदारी होनी चाहिए। इस तीन महीने के बाद आप में, आपके अंदर एक मतलब ट्रांसफॉर्मेशनल इफेक्ट आपको देखने को मिलेगा। अगली पुस्तकों को भी अंग्रेजी पढ़ा लोगे। फंक्शनल एस्पेक्ट, फंक्शनल एस्पेक्ट, पता नहीं आपको कल मैंने बात करी थी, आपने लिंक्डइन पे जाके देखा कि नहीं देखा, किसी ने देखा था? वो जो पचास साल के एक सर हैं हैदराबाद से, जो मेरे फाउंडेशन बैच में पढ़ रहे हैं और उसके बाद हैदराबाद में बीएड के बच्चों को पढ़ा रहे हैं, और उन्होंने आप जैसे ही कमेंट में लिखा था कि सर वो बच्चे पहली बार फंक्शनल अंग्रेजी पढ़ रहे हैं। कालीचरण जी क्यों कह रहे हैं मजा आ रहा है? क्योंकि पहली बार वो परतें खुल रही हैं जो शायद पूरी जिंदगी भर नहीं खुलती। तो जब हमें नहीं आएगा तो फिर हम बच्चों को क्या ही बता रहे होंगे। तो उनको भी कोई ट्यूशन क्लास लग जाएगा, कोई आएगा मास्टर हटा के चला जाएगा, बेटा ये इंपॉर्टेंट है, ये वेरी इंपॉर्टेंट है। तो जैसे हमारी जिंदगी नरक हो रखी है, आगे की भी जिंदगी नरक हो जाएगी। हमारा दिया अगर जल गया और चीज़ों के फंक्शनल एस्पेक्ट का पता लग गया, इनका रोल क्या है, आपके लिए चीज़ें आसान है, सब तैरने लगेगा आंखों के सामने, कुछ नहीं रटना पड़ेगा। आ जाओ, अब एक ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट आखिरी बात बची है, उसकी भी बात कर लेते हैं। अब जैसे मैं कहूं कि आई कंसिडर, आई कंसिडर, किसका नाम लिया जाए, रागिनी, आई रागिनी का ले लें, चलो। I consider Ragini my sister. अब देखो ये सेंटेंस ऐसे बोलते हैं ना, मैं उसको अपना भाई मानता हूँ, उसको अपनी बहन मानता हूँ, तो ये क्या है? अब ऐसे सेंटेंस आप बोलते हो, तोड़ लो इसको, कोई दिक्कत नहीं आएगी। सब्जेक्ट, वर्ब, ऑब्जेक्ट, किसको कंसीडर करता हूं? रागिनी को। और रागिनी को क्या कंसीडर करता हूं? मेरी बहन। तो ये माई सिस्टर जो है ना, ये ये अगेन आपका देखो नाउन फ्रेज हो गया। अब इतनी समझ आपको आ चुकी है पीछे की चर्चा से। और ये क्योंकि ऑब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन को कंप्लीट कर रहा है, ये, ये इसका लेना देना मेरे साथ नहीं है, या कोई नाम वहां पे चाहो तो वो भी लिख लो, राइट। नीरज कंसीडर रागिनी, his sister. तो ये क्योंकि ऑब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन को पूरा कर रहा है, इसे हम क्या कहेंगे? ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कहेंगे। तो एक नाउन या नाउन फ्रेज, क्लॉज, ये सब ये पांचों काम करते हैं। इस, इन पांचों के बाहर इनका कोई रोल नहीं है। अब अगला पॉइंट कि how to identify a noun, ये तो खैर आपने देख लिया, आखिर आप किस तरीके से आइडेंटिफाई करें। तीन शब्द हैं जिनसे आपको सवाल पूछने हैं, आपको नाउन तुरंत दिख जाएगा। How to identify noun, वो तीन शब्द कौन कौन है? वो शब्द हैं हु, हुम और व्हाट। हु, हुम और व्हाट। हु की अगर बात करी जाए तो हु से जब आप सवाल पूछते हैं तो हु से जो जवाब मिलता है वो सब्जेक्ट होता है एक्चुअली। जैसे आप कहो कि हु हैज डन दिस, किसने ये किया है, आप कहोगे ही, अब ही तो खैर प्रोनाउन है, कोई नाम ले लो, Rajiv has done this, Rajiv has done this, Devansh has done this, Pooja has done this. तो ये सब क्या ये नाम ही है। यानी हु के जवाब में जो मिला वो नाउन तो है और काम किसका कर रहा है? सब्जेक्ट का कर रहा है। हुम से जो जवाब आपको मिलता है वो जवाब ऑब्जेक्ट के लिए मिलता है। जैसे कहा जाए कि हुम डिड यू मीट, तुम किसको मिले। Whom did you meet yesterday, तुम कल किसको मिले। आप कहो I met, I met, I think जितने नाम दिख रहे हैं मुझे दस नाम एक साथ स्क्रीन पे दिख सकते हैं। तो आ, सवाल पूछ ही लो ना, लिख भी देता हूं यहां पे, हु हैज डन दिस। अब आपने हु से सवाल पूछा तो यहां पे कोई भी, राजीव हैज डन दिस, ठीक है। Whom did you meet yesterday, तुम कल किसको मिले। इसका जवाब क्या हो सकता है? I met Bhavna yesterday. क्या कहा आपको अभी कि भाई हुम से जो जवाब मिलेगा ना आपको वो ऑब्जेक्ट होगा। आपकी आंखों में साफ साफ नजर आ रहा है राजीव यहाँ पे सेंटेंस का सब्जेक्ट है और भावना यहाँ पे ऑब्जेक्ट है, वर्ब के बाद आ रही है। और सवाल कौन पूछा था? हु। और व्हाट से क्या आपको मिलता है? व्हाट से आपको सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों ही मिल रहा होता है। यानी व्हाट का जवाब सब्जेक्ट भी हो सकता है और व्हाट का जवाब ऑब्जेक्ट भी हो सकता है, राइट। अब जरा देखो आप, एक सेंटेंस में बनाता हूं।
I gave away, I gave Abhay a book. अब यहां देखो आप, आई सब्जेक्ट है, गेव वर्ब है, मैंने किसको दिया? अभय को दिया, यानी अभय भी एक ऑब्जेक्ट है। और ये जवाब किसका है? ये जवाब हुम का है। खैर ये जवाब हुम का है। जैसे आप कहते हो ना, he gave me a pen, he gave me a pen, उसने मुझे एक पेन दिया, तो ही सब्जेक्ट हो गया, प्रोनाउन है, नाउन की जगह इस्तेमाल होता है, नाम की जगह प्रोनाउन लगा लिया। गेव वर्ब हो गया। अब इस गेव के दो ऑब्जेक्ट हैं, मुझको दिया और क्या दिया, एक पेन दिया। तो मैंने I give Abhay a book, यहाँ हम क्योंकि नाउन अभी पढ़ रहे हैं, क्योंकि नाउन का ही फंक्शन प्रोनाउन निभाएगा, उसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है। जब नाउन की जगह इस्तेमाल होने वाला शब्द बोलते हैं प्रोनाउन को, यानी जो रोल नाउन का है वही रोल प्रोनाउन का है। Got it everyone? So I I give Abhay a book, जब आप ये कह रहे हो तो यहां पे ये अभय हुम का जवाब है, किसको दिया, और ये बुक किसका जवाब है, ये व्हाट का जवाब है कि भाई तुमने अभय को क्या दिया, तुमने अभय को क्या दिया, तुमने किसको दिया और क्या दिया, वही वाली बात। तो किसको का जवाब अभय हो गया और क्या का जवाब हो गया किताब। इसको हम कह, कहते हैं डाई ट्रांजिटिव वर्ब, जब एक वर्ब के दो ऑब्जेक्ट होते हैं, डायरेक्ट इनडायरेक्ट। मैं जार्गन्स में अभी जा ही नहीं रहा, मैं आपको पहचानने की बात कर रहा हूं, मैं यहां पे पहचानने की बात कर रहा हूं। और व्हाट का जवाब सब्जेक्ट भी हो जाता है, कोई दिक्कत ही नहीं है, राइट। अभी जैसे आपने देखा what he said, तो जो उसने कहा, खैर वहां व्हाट जो था वो रिलेटिव प्रोनाउन था, राइट। तुम क्या कर रहे हो, तो जो बताओगे वो, वो उसका ऑब्जेक्ट हो जाएगा, राइट। तो ये सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों का काम जो है वो व्हाट कर रहा होता है। बात समझ में आ गई, हाँ या ना? अब कल की क्लास में जब हमारी मुलाकात होगी तो हम प्रोनाउन, एडजेक्टिव, वर्ब, एडवर्ब, इसी तरीके से सभी के फंक्शनल एस्पेक्ट को ब्रश अप करेंगे। जरा मुझे एक सेंटेंस बता दो आप, हुम का फिर से बता दीजिएगा सर। अंकित हिंदी बता देता हूं मेरे भाई। हु का हिंदी मतलब होता है कौन या किसने, जब ये सवाल पूछ रहा होता है, और हुम का मतलब होता है किसको। तो जैसे आपने कहा कि who is the president of this university या कॉलेज, तो आप क्या बोलोगे, he is, she is, या कोई नाम ले लोगे आप, ठीक है, कोई नाम ले लिया तो हु कौन हो गया, और हुम होता है किसको। जब ये सवाल पूछता है कि whom did you meet yesterday, तुम किसको मिले थे। अब देखो यहां हम नाउन पढ़ रहे हैं, लेकिन अगर मैं आपको चॉइस दूं कि I met him या I met he yesterday, तो क्या बोलोगे, I met him, मैं उसको मिला था। हिम ऑब्जेक्टिव केस है प्रोनाउन का, कल हम प्रोनाउन देखेंगे, नहीं पता है आपको तो, तो वो ऑब्जेक्ट का रोल निभा रहा है, उसका जवाब whom did you meet yesterday, I met. अब जैसे मान लो ये किसी से किसी ने आपसे सवाल पूछा कि तुम कल किसको मिले थे, आपने कहा I met Bhavna yesterday, कि मैं कल भावना को मिला था। तो आप देखो ये आई सब्जेक्ट हो गया, मेट वर्ब हो गया, और येस्टरडे क्या है, ये एडवर्ब ऑफ टाइम है, यानी ये मिलने का समय बता रहा है, जो एक्शन को डिस्क्राइब करता है वो एडवर्ब होता है। ठीक है, हाँ जी। व्हाट का इस्तेमाल सब्जेक्ट के तौर पे, मतलब ऐसा सवाल कुछ पूछो जिससे जो जवाब आए, व्हाट से सवाल नहीं पूछ पा रहे। और जैसे इस सवाल, ये सवाल क्या हो सकता है कि what did you give to Abhay, तुमने अभय को क्या दिया। अब देखो ऑब्जेक्ट का सवाल मैं बना देता हूं, what did you give, what did you give, did के साथ वर्ब की first form, what did you give to Abhay, तुमने क्या। अब देखो यहां पे अभी वाला, वही वाला ज्ञान, टू क्या है, प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के बाद क्या आया है, अभय, तो अभय क्या बन गया, ये ऑब्जेक्ट ऑफ प्रेपोजिशन बन गया। हाँ जी, तो इसका जवाब था, इस व्हाट का जवाब था वो बुक, ओ सॉरी, हाँ भावना ऑब्जेक्ट हुई, यहाँ वर्ब लिखा तो यहाँ भी वर्ब आ गया, ये ऑब्जेक्ट है बिल्कुल। अब है, कोई बता रहा है क्या? अभी इस इशारा भी किया था, अरे अभी दो सेंटेंस क्या बोले थे, Sanskrit is my favourite subject. कोई पूछे आपसे what is your favourite subject, इतना सिंपल काम नहीं कर पाते हैं। कहो सर क्या बताएं सर, दिमाग में जंग लगा है, अब आप ही साफ करोगे। देखो यहाँ पे what is your favourite subject, मुझे लगा कोई दिमाग के घोड़े दौड़ा लेगा, अभी तो उदाहरण दिया था आपको। तो what is your favourite subject, मान लो कोई सवाल पूछ रहा है आपसे, तो इस व्हाट का जो जवाब दोगे वो सेंटेंस का सब्जेक्ट ही तो होगा। आपने कहा Sanskrit, Sanskrit is my favourite subject, तो यहां संस्कृत क्या बन गया, संस्कृत क्या बन गया, ये आपका सेंटेंस का सब्जेक्ट। डन। मजा आया जो आज भी पढ़ा, रोज मजा बढ़ता जा रहा है ना। तो भाई देखो बैच का वो जो ड्यूरेशन है डिस्काउंटेड फीस वाला, वो जल्दी खत्म होने वाला है, और आपको इतने दिन में पता लग ही गया होगा ना, बाकी सब्जेक्ट्स में भी पता लग गया होगा। आ, तो किस तरीके से पढ़ाई होती है, कितनी गहराई से पढ़ाई होती है, कोई चीज़ सुपरफिशियल सतही नहीं है, कोई बोझ नहीं, जितने बोझ था वो सब यहाँ पे ख़त्म हो जाएगा। तो अपने दोस्तों मित्रों को भी बताएं, ज्ञान पहुंचना चाहिए। और करियर विल का जो उद्देश्य है, हम इस प्राइस पॉइंट में इस लेवल की एजुकेशन इसीलिए लेके आते हैं कि ज़्यादातर लोगों तक पहुंचे, क्योंकि इतना खर्चा है, टेक्नोलॉजी का खर्चा है, इस फीस में लोग परेशान भी होते हैं, करियर विल इतनी कम फीस में कैसे काम करता है। तो हम इसीलिए करते हैं क्योंकि हमारे साथ बच्चे बहुत जुड़ते हैं और बिना प्रचार के जुड़ते हैं।
बिना प्रचार के। ऐसा नहीं दिन भर आके हम प्रचार कर रहे हैं, बैच आया है, बैच आया है, ये कोड है, वो कोड है, वो खुद ही बच्चे को पता लग जाता है और वो फायदा उठाता है। तो कुछ ऑफर अभी भी शायद चल रहा है, कुछ नया अभी टीम ने बताया था मुझे कि अगर आपके मान लो कोई दोस्त मित्र यार सेलेक्ट भी हो गए या पढ़ भी रहे हैं या बीच में मन छूट गया था, यानी अगर पिछले एक साल से आप करियर विल पे इनएक्टिव हैं तो शायद फिफ्टी परसेंट पे भी ये बैच, जितने बैचेस हैं वो मिल रहे हैं, तो चॉइसेस हैं आपके पास। आ, और बाकी बाकी तो वैसे ही डिस्काउंटेड है ये ये बैच। बाकी आप तीन बैच लेते हैं तो चौथे बैच में अगेन आई थिंक पता नहीं थ्री हंड्रेड समथिंग का, वो सब हमें पता भी नहीं होता है, वो तो टीम बताती कि सर आप class में बता दिया करो स्टूडेंट्स को, उनके दोस्त मित्र होते हैं तो उन्हें पता लग जाएगा, इसलिए आप तक ये सूचना पहुंचा रहे हैं। तो इस फायदे इस मौके का फायदा उठाइए और अप्रैल लास्ट में नोटिफिकेशन आने वाली है एसबीआई क्लर्क की, बहुत अच्छा मौका है, इस मौके को चूकिए मत, क्योंकि सारे आप देखोगे बैंकिंग का एग्जाम पूरे साल खैर चलता रहता है, पूरे साल, एक दो महीने को छोड़ दो, कभी जैसे पीछे आरबीआई असिस्टेंट होके गया, फिर एसबीआई आएगा, क्लर्क है, पीओ है, आईबीपीएस है, क्लर्क पीओ है, स्पेशलिस्ट ऑफिसर है, तो ये पूरे साल चलते रहते हैं। तो एक बार अपनी तैयारी ऐसी दुरुस्त कर लीजिए ना कि फिर जब मौका मिले आपको पेपर लिखने का तो आप वहां पे धमाकेदार प्रदर्शन करें। चलिए धन्यवाद, thank you very much everyone, कल करते हैं मुलाकात, थैंक यू। तो आ जाओ शुरू करते हैं जहां पे कल खत्म किया था हमने। गुड मॉर्निंग मोनिका, आइए लेट्स गेट स्टार्टेड। तो भाई कल से grammar के बेसिक्स की शुरुआत हुई थी, जिसको हम grammar प्राइमर के नाम से जानते हैं मेरे बैचेस के अंदर, राइट। सो हमें ये बात समझ आई थी कि grammar की समझ का मतलब दो चीज़ों की समझ है, वर्ड सिलेक्शन और वर्ड प्लेसमेंट, और वो आप तभी कर पाएंगे जब आपको Parts of speech की समझ रहेगी। और उसके बाद जब सबसे बेसिक लेवल से हमने शुरुआत की तो हमें समझ में आया कि अंग्रेजी में, english में या फॉर दैट मैटर किसी भी लैंग्वेज में सबसे बेसिक एंटिटी होते हैं अक्षर, लेटर्स, उनके बाद आता है वर्ड, राइट। और हम इस समय वर्ड की ही पड़ताल में लगे हुए हैं। पीओएस का मतलब Parts of speech, ये हम समझ रहे हैं और ख़ास तौर से उनके फंक्शनल एस्पेक्ट को समझ रहे हैं कि भाई नाउन क्या है, उसका फंक्शन क्या है, प्रोनाउन क्या है, उसका फंक्शन क्या है, सो that कि हम इजीली उनको आइडेंटिफाई कर पाएँ जब भी हमें सेंटेंस में नजर आए। और इसके बाद फिर हम फ्रेज और क्लॉज की तरफ आगे बढ़ेंगे। तो कल ये सारा डिस्कशन हुआ था, इवन फ्रेज और क्लॉज भी समझा था आपने कि कोई मुश्किल नहीं है। फिर उसके बाद हमने नाउन से शुरुआत की, नाउन के फंक्शन को देखा। नाउन पांच तरह के रोल में आपको नजर आया, सेंटेंस का सब्जेक्ट, मेन वर्ब का ऑब्जेक्ट, प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट, सब्जेक्ट का पूरक, subject complement what we call, and object complement, right. फिर सब्जेक्ट क्या होता है ये भी आपने समझा। एक क्विक रिकैप हम कर ले रहे हैं कि भाई डूअर ऑफ एक्शन सब्जेक्ट होता है और ऑब्जेक्ट होता है रिसीवर ऑफ एक्शन। लेकिन सब्जेक्ट उस शब्द को या उस फ्रेज या क्लॉज को भी कह सकते हैं जिसके बारे में, या कहते हैं जिसके बारे में आप पूरे सेंटेंस में बात कर रहे हैं। और ये भी क्लैरिटी से हमने समझा कि वर्ब के बाद आने वाला हर शब्द ऑब्जेक्ट नहीं कहा जाता, वर्ब के बाद एडवर्ब भी आ सकता है, जैसे यहाँ एग्जाम्पल आप देख रहे हैं, स्टेटिव वर्ब के बाद एडजेक्टिव भी आ सकता है, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट भी आ सकता है। ये सारे उदाहरण हमने देखे थे जहाँ नीरज, शिवानी और कालीचरण के इंफॉर्मेशन को कंप्लीट किया जा रहा था। यहाँ पे ये सारे सब्जेक्ट थे, ये नाउन है और नाउन यहाँ सब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन को पूरा कर रहा है, कंप्लीट कर रहा है, इसलिए सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट कहा जाएगा। यहाँ ऑब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट का उदाहरण आपने देखा। और फिर नाउन को किस तरीके से आइडेंटिफाई करना है, कल की class हमारी यहीं पे खत्म हुई थी कि जब आप हु से सवाल पूछते हैं तो जो आपको पता लगता है वो सब्जेक्ट होता है, जब आप हुम से सवाल पूछते हैं तो जो आपको आंसर मिलता है वो ऑब्जेक्ट होता है, और व्हाट जो है वो सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट दोनों तरीकों से काम करता है। जैसे यहाँ पे एक था what did you give to Abhay, यहाँ पे इस व्हाट का जवाब जो है वो ऑब्जेक्ट है। यहाँ पे देख रहे हैं बुक क्या दिया, किताब दिया, किसको दिया, तो वो अजय को दिया, तो सॉरी अभय को दिया। और उसके बाद हमने सब्जेक्ट के लिए भी सेंटेंस यहाँ पे लिखा था, what is your favourite subject, आपने कहा Sanskrit is my favourite subject. तो यहाँ जो व्हाट से सवाल पूछा गया है उसके जवाब में जो आपको मिला है वो सेंटेंस का सब्जेक्ट ही है। और वही जो दूसरी परिभाषा सब्जेक्ट की कि भाई जो शब्द या फ्रेज के बारे में आप बात कर रहे हैं वो भी सब्जेक्ट होता है, और उस आधार पे ये पूरे सेंटेंस में संस्कृत के बारे में बात हो रही है, that is why it's the subject of the sentence. यहां तक सब कुछ क्लियर है? बिल्कुल। अब की बार बैंक पार आ जाओ। अब आगे बढ़ाते हैं गाड़ी और चलते हैं प्रोनाउन के पास। नाउन के बाद प्रोनाउन का फंक्शन। देखिए यहां पे बात बिल्कुल ही आसान है कि प्रोनाउन वो शब्द हैं जो नाउन की जगह इस्तेमाल होते हैं, बचपन से पढ़ रहे हो आप। तो अगर नाउन की जगह इस्तेमाल होते हैं तो सबसे पहली बात क्यों इस्तेमाल होते हैं, क्या नाउन में क्या खामी है, क्या कमियां हैं? तो कोई खामी या कमी नहीं है, लेकिन नाउन के रेपिटिशन से बचने के लिए प्रोनाउन को ईजाद किया गया, जिसको हम हिंदी में सर्वनाम कहते हैं। तो नाउन के रेपिटिशन से बचने के लिए कोई बार कोई नाम आपने एक बार लिखा, और देखो नाम बड़े लंबे लंबे भी हो सकते हैं, हमारे ही देश में बहुत सारे राज्यों में नाम के अंदर जो है पिताजी का नाम, दादाजी का नाम बीच में आ रहा होता है, तो एक नाम में पांच छह शब्द हो सकते हैं। अगर आपको उस व्यक्ति के बारे में एक पैराग्राफ लिखना है और हर सेंटेंस में उसका जिक्र है, तो हर बार वो नाम लिखना बड़ा टीडियस टास्क है। So you start with the name in the very first sentence and after that you use pronouns. उसके बाद आप ही या शी जैसे भी है जेंडर के बेसिस पे लगा लेते हैं। तो पहली बात तो ये कि प्रोनाउन नाउन के रेपिटिशन से बचने के लिए हम इस्तेमाल करते हैं। और जब हम ये कहते हैं कि प्रोनाउन नाउन की जगह यूज होता है, इसका मतलब जो नाउन का फंक्शन है वो प्रोनाउन का भी फंक्शन होगा। नाउन जिन जिन रोल में आता है प्रोनाउन भी उस रोल में आएगा। लेकिन यहाँ पे अब मैं कुछ सेंटेंसेस आपके लिए लिखने जा रहा हूं जहां हमें प्रोनाउन में बड़ी दिक्कत है, परेशानी है। आप मुझे बताएंगे कितने सेंटेंस आपको सही लग रहे हैं, कितने गलत लग रहे हैं। आइए, पहला sentence, hers is a beautiful watch.
Ours is a excellent organization. Ours are million dollar companies. Yours is a unique idea. Mine was a Mine was a different perspective on this issue. So now you have these five sentences and you need to tell me that what is your feeling, your opinion about these sentences. इसमें से ये सेंटेंसेस आपको सही लगते हैं, गलत लगते हैं, सब गलत लगते हैं, सब सही लगते हैं, कुछ सही लगते हैं, कुछ गलत लगते हैं, जो भी लग रहा है बता दो मुझे। आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। बस जिसको जैसे मान लो आपको लग रहा है कि पहला गलत है तो इस तरह से कमेंट कर लेना, पहला गलत है, दूसरा सही है, तीसरा गलत है, चौथा गलत है, पांचवा सही है। इस तरीके से कमेंट में लिख लो, मुझे समझ आ जाएगा। चलिए बताइए प्लीज़।
Asmit all correct, Shivani all correct, Kalicharan all wrong, Ajit first wrong, एक दो तीन सही, चार पाँच गलत है, नीरज को लग रहा है। सेकंड करेक्ट अजीत को लग रहा है, करेक्ट नहीं रॉन्ग लग रहा है। ओके, थर्टी और सेकंड्स ले लीजिए और सभी लोग अपने अरमान व्यक्त करें, परेशान मत होना, गलत होगा गलत होगा तो सही हो जाएगा कम से कम ना। एक से लेके पाँच तक सारे गलत हैं, महेश को लग रहा है पहला और पांचवा गलत है, आदित्य को लग रहा है, भगवान को लग रहा है दो तीन चार गलत हैं, हिमांशु को लग रहा है पहला दूसरा चौथा गलत है, रोहित को लग रहा है सारे गलत हैं, पल्लवी को लग रहा है पहला गलत है। चले पर्याप्त जवाब आ चुके हैं, अब जरा इस पर डिस्कशन कर लेते हैं। जवाब की श्रृंखला में पूजा, अतुल, सत्यम, मुन्ना, राजीव, प्रभु, डॉली सब और लोग जुड़ गए हैं। आइए देख लेते हैं। पहली बात, आई थिंक पाँच छह लोगों ने ये जवाब दिया है कि सारे करेक्ट हैं और वही लोग करेक्ट भी हैं। यहाँ पे सारे के सारे सेंटेंस जो हैं हमारे वो करेक्ट हैं और ये आ, इसको समझने में हमें दिक्कत हो रही। जिन लोगों को डेफिनेटली आंसर ये नहीं दिए हैं, कुछ और आंसर दिया है आपने, इसका मतलब आपको इन शब्दों में अभी भी दिक्कत थी इतने बड़े होने के बाद भी। तो देखो, प्रोनाउन नाउन का फंक्शन निभाता है ये तो जानते हैं, डेफिनेशन भी रटी हुई है, नाउन की जगह इस्तेमाल होने वाले शब्द प्रोनाउन होते हैं। लेकिन जब ऐसे वाक्य मिलते हैं तो फिर हमें पल्ले नहीं पड़ता। अब देखिए, आपने ये वाले सेंटेंस तो पढ़े हुए हैं बचपन से, दिस इज माई बुक और दिस बुक इज माइन।
ये आपने पढ़ा हुआ है, this is my book, this book is mine. लेकिन अगर मैं यहीं पे लिख दूं कि mine is a comprehensive book, तो शायद कुछ लोगों के गले के नीचे ये बात ना उतरे, खासतौर से वो लोग जिन्होंने कहा था कि वो सेंटेंस गलत है। अब जरा पड़ताल करो आप, जब आप दिस इज माई बुक बोल रहे हो तो बुक नाउन है, माई पहले आ गया नाउन के, नाउन को जो डिस्क्राइब करता है उसे एडजेक्टिव कहते हैं। ये आपका पजेसिव एडजेक्टिव होता है। तो अगर आप आज तक इस कंफ्यूजन में थे कि माई प्रोनाउन होता है, तो आज उसको दूर कर लीजिए। प्रोनाउन का काम माइन करता है। माइन जो है ये पजेसिव प्रोनाउन है, ये पजेसिव प्रोनाउन है, यहां पे भी ये पजेसिव प्रोनाउन है। अब जो हमारा ज्ञान है बचपन से कि भाई नाउन की जगह इस्तेमाल होने वाला शब्द प्रोनाउन होता है, यानी नाउन का जो रोल है वो प्रोनाउन निभाएगा, तो यहाँ ये प्रोनाउन कौन सा रोल निभा रहा है? अभी नाउन के पांचों रोल आप पढ़े हैं, आज भी क्विक रिकैप कर लिया हमने कल के एपिसोड का। तो ये माइन के अंदर क्या छुपा है? इस माइन के अंदर छुपा हुआ है माई बुक। माई बुक कहने के बजाय आप माइन कह रहे हैं, और ये कैसे पता लगा कि इसके अंदर माई बुक छुपा हुआ है? बिकॉज सेंटेंस में ऑलरेडी नाउन का जिक्र हो चुका है और वो नाउन है बुक। और अब मैं अगर पूछूं आपसे कि ये माइन पजेसिव प्रोनाउन रोल कौन सा निभा रहा है, तो भाई ये पजेसिव प्रोनाउन सब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट है, पूरक है, और आप जानते हैं कि नाउन सब्जेक्ट के कॉम्प्लीमेंट का रोल निभाता है, तो भाई प्रोनाउन भी निभाएगा। सेंटेंस का सब्जेक्ट क्या था? दिस बुक। आपको पता है दो शब्द हैं तो हम इसको नाउन फ्रेज बोलेंगे। वर्ब से पहले लिखा है ये किताब, ये किताब मेरी किताब है, आप ये कहना चाहते हैं। जैसे वही था कल हमने बात की थी ना, कोई पूछे व्हाट इज योर फादर, तो my father is a doctor, my father is an engineer, my father is a lawyer, my father is a farmer. तो ये माई फादर क्या है? सेंटेंस का सब्जेक्ट है, दोनों शब्द मिल करके, और क्योंकि दो शब्दों का समूह है तो हम इसे नाउन फ्रेज बोलेंगे। कल ये बात आपने समझी थी। तो ये सेंटेंस का सब्जेक्ट है, राइट। और यहां पे जो लिखा हुआ है माइन, ये ये प्रोनाउन है, और ये प्रोनाउन किसकी इंफॉर्मेशन को पूरा कर रहा है? इस किताब के बारे में। ये किताब मेरी किताब है, तो इसकी इंफॉर्मेशन को पूरा कर रहा है, तो यानी कॉम्प्लीमेंट का काम कर रहा है। अगर नाउन सब्जेक्ट के कॉम्प्लीमेंट का काम करता है तो प्रोनाउन भी करेगा। तो यही हमने बचपन से पढ़ा है, लेकिन वही बात कि ये बात समझ में हमें नहीं आई, बस पढ़ लिया, हमें लगता है हाँ अंग्रेजी ठीक है, लेकिन इसमें आपको दिक्कत हो जाती थी। अब आपको बिल्कुल क्लियर है कि इस सेंटेंस में ये जो माइन है पजेसिव प्रोनाउन, ये यहाँ पे सेंटेंस के सब्जेक्ट का रोल निभा रहा है। यहाँ पे ये सेंटेंस के सब्जेक्ट का रोल निभा रहा है, और इसमें भी माइन के अंदर क्या छुपा हुआ है? माई बुक।
My book. अब माई बुक क्या है भाई? वही कहानी जो हमने कल भी समझी थी, एडजेक्टिव प्लस नाउन, ये दोनों मिल करके सेंटेंस के सब्जेक्ट का काम कर रहे हैं, तो हम इसे क्या कहेंगे? नाउन फ्रेज कहेंगे। और प्रोनाउन वही शब्द हैं जो नाउन की जगह इस्तेमाल होते हैं, तो भाई नाउन की जगह भी हो सकते हैं, नाउन फ्रेज की जगह भी हो सकते हैं। और हमने प्रोनाउन इसीलिए ईजाद किया हुआ है, अंग्रेजों ने इसीलिए ईजाद किया, ग्रामेरियंस ने इसीलिए ईजाद किया प्रोनाउन कि नाउन के बार बार रेपिटेशन से आप बच सके। तो रादर देन माई बुक लिखने के अगर माइन से काम चल जा रहा है तो क्यों आप लिखेंगे my book? My book is a comprehensive book, आप लिख दीजिए mine is a comprehensive book, सामने वाले को समझ में आ जाएगा क्योंकि बुक का जिक्र यहाँ पे हुआ है तो इस माइन के अंदर माई जो है वो इंक्लूडेड है। तो ये कहानी थी, ये कहानी थी। जब हम बोलते थे this book is hers, this book is yours, तो वहां पे ये सारे हर्स और योर्स जो हैं ये आपके प्रोनाउन होते हैं और हर और योर ये एडजेक्टिव होते हैं। ये आप प्रोनाउन चैप्टर में डिटेल मैनर में पढ़ेंगे, लेकिन अभी के लिए मैं ये बता दूं क्योंकि ये आपका कंफ्यूजिंग एरिया है। जैसे अभी हमने क्या कहा कि दिस इज माई का तो एग्जाम्पल आपने देख लिया, या मैं इस तरह से ही यहाँ पे लिस्ट कर देता हूं। देखो आप, माई और माइन, उसके बाद आवर एंड आवर्स, उसके बाद ये तो फर्स्ट पर्सन के हो गए आई और वी। सेकेंड में आपके पास योर आ जाता है और योर्स आ जाता है। भारी संख्या में लोग इन शब्दों के यूसेज में कंफ्यूज रहते हैं। उम्र हो गई, लेटर लिखना है, योर्स ओबीडियंट लिखना चाहते हैं, योर्स सिंसियरली लिखना चाहते हैं, समझ में नहीं आता अपॉस्ट्रॉफी लगाएं नहीं लगाएं। तो ये सब पुराने पाप हैं हमारे जो यहाँ पे आपके सारे धुल जाएंगे। उसके बाद आप आइए थर्ड पर्सन में, तो थर्ड पर्सन में आपके पास हिज है। हिज यहाँ पे भी इस्तेमाल हो जाता है प्रोनाउन के लिए भी और एडजेक्टिव के लिए भी। फीमेल के लिए, फेमिनिन जेंडर के लिए हर हो जाता है, यहाँ हर्स हो जाता है। उसके बाद आपके पास इट्स है और फिर हमारे पास आ जाता है T H E I R, their और देयर्स। तो जितने भी हमने लिखे हैं लेफ्ट हैंड साइड में, ये सब के सब पजेसिव, पजेसिव का मतलब जिससे आपका किसी के साथ संबंध पता लगे, आप उस चीज को पजेस करते हैं, ये मेरी चीज है, आपकी मालकियत है उस पर। तो ये सारे के सारे पजेसिव एडजेक्टिव हैं और इधर जो हमने लिखे हैं ये पजेसिव प्रोनाउन है। तो ये क्लैरिटी आपको होनी चाहिए। जब हम एडजेक्टिव बोलेंगे तो जाहिर तौर पे एडजेक्टिव के तुरंत बाद नाउन आता है, क्योंकि नाउन से पहले लगता है आपका एडजेक्टिव। तो आप अगर बोल रहे हो माई बुक, ठीक है ना, माई बुक बोला आपने, आवर कंट्री बोला, ये बिल्कुल ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, राइट। योर कार बोल दिया आपने, हिज आइडिया बोल दिया आपने, हर क्वेश्चन बोल दिया आपने, इट्स कलर बोल दिया आपने, राइट, देयर प्रॉपर्टी बोल दिया आपने, कोई दिक्कत नहीं है यहाँ पे। ये सारे करेक्ट यूसेज हैं, all of them are absolutely correct uses, because ये बाद में जो लिखा है हमने ये सारे के सारे क्या हैं, ये नाउन है, और नाउन के पहले क्या आता है, नाउन के पहले आता है एडजेक्टिव, तो ये सारे पजेसिव एडजेक्टिव हैं। लेकिन अगर यहीं पे कहीं पे माइन बुक लिख दिया होता है, आवर्स कंट्री लिख दिया होता, योर्स कार लिख दिया होता, तो वो बड़ा पाप होता, उससे बड़ा कोई पाप नहीं हो सकता। अगर और लिखते हैं लोग, मतलब ये लिखते हैं, ये, ये खतरनाक बात है, समझ में ही नहीं आता कि क्या कर रहे हैं। ये एडजेक्टिव है भाई, इनके तुरंत बाद नाउन आएगा, और ये प्रोनाउन है। प्रोनाउन भाई नाउन की जगह इस्तेमाल होता है तो नाउन सब्जेक्ट बनता है, तो प्रोनाउन भी सब्जेक्ट बनेगा, और सब्जेक्ट के बाद क्या आता है, वर्ब आता है। अब जरा आंखें खोल के देखो आप, ये सारे सेंटेंसेस जो हमने लिखे थे यहाँ पे, इन सभी सेंटेंसेस में आप क्या देख रहे हैं, इन शब्दों के बाद मैंने वर्ब ही लगाया हुआ है। इसका मतलब कि ये सारे के सारे प्रोनाउन है, कोई दिक्कत नहीं, अभी समझ लिया आपने, ये सारे के सारे प्रोनाउन हैं और ये सब के सब सेंटेंस के सब्जेक्ट हैं, सब्जेक्ट के बाद वर्ब आता है, आया हुआ है यहाँ पे, तो कोई दिक्कत नहीं है यहाँ, there is no problem at all. अब जरा इनके मतलब को भी समझ लीजिए आप कि ये क्या कहने की कोशिश कर रहे हैं। अब hers is a beautiful watch के अंदर क्या छुपा हुआ है, यहां पे हर्स के अंदर छुपा था her watch. Ours is an excellent organisation के अंदर क्या छुपा था, आवर ऑर्गेनाइजेशन। और देखो मैंने जानबूझ करके ये सेंटेंस दिया है क्योंकि कई लोगों के मन में ये ख्याल होगा कि भाई वी से ही आवर बनता है, वी का मतलब हम, आवर का मतलब हमारा, तो ये प्लूरल है, और जब प्लूरल है ये तो प्लूरल के साथ हम आखिर किस तरीके से यहाँ पे सिंगुलर लगा दिए, ये मन में ख्याल आ सकता है, डाउट आ सकता है जो आप किसी से पूछ नहीं पाते, तो मैं वो सारे डाउट पहले ही क्लियर करके चलता हूं। आप देखें यहां पे वर्ब क्या लगेगा ये डिपेंड करता है कि ये प्रोनाउन जिस नाउन को रेफर कर रहा है, नाउन प्रोनाउन लगाते इसीलिए हैं कि भाई वो नाउन की तरफ इशारा करता है, तो जो प्रोनाउन आप यूज कर रहे हैं वो प्रोनाउन जिस नाउन की तरफ इशारा कर रहा है वो नाउन अगर सिंगुलर है तो वर्ब सिंगुलर लगाओ, वो नाउन अगर प्लूरल है तो वर्ब प्लूरल लगाओ, कहीं कोई कंफ्यूजन नहीं। अब इस आवर्स के अंदर क्या छुपा था, आवर ऑर्गेनाइजेशन। ऑर्गेनाइजेशन एक ऑर्गेनाइजेशन की बात हो रही है, ऑर्गेनाइजेशंस नहीं लिखा, तो क्योंकि ऑर्गेनाइजेशन सिंगुलर है तो आप इसके साथ गए। And ours are million dollar companies, ये क्यों आर लगा यहां पे, क्योंकि अब इस आवर के आवर्स के अंदर क्या छुपा हुआ है, आवर कंपनीज। तो आवर कंपनी जो है, कंपनीज क्योंकि प्लूरल है इसलिए यहां पे आर लगा हुआ है। और वही बात कि आवर कंपनीज हो, आवर ऑर्गेनाइजेशन हो, हर वॉच हो, ये सब के सब नाउन फ्रेज हैं। तो प्रोनाउन का इस्तेमाल नाउन की जगह पे भी हो सकता है, नाउन फ्रेज की जगह पे भी हो सकता है।
Yours is a unique idea, यहाँ क्या छुपा हुआ है? यहाँ छुपा हुआ है your idea, your idea, your idea is singular, तो उसके लिए इज लगा हुआ है। अब देखो योर्स के साथ मान लो वहाँ पे कुछ प्लूरल नाउन लगा होता तो आप योर्स आर भी कर सकते हैं। यू तो वैसे भी बेचारा, चाहे तुम हो चाहे तुम सब हो चाहे तुम दोनों हो, किसी भी जेंडर के हो, हर जगह यू ही लगता है। अंग्रेजी की ये बड़ी गरीबी है और ये इलॉजिकलनेस भी है कि फर्स्ट पर्सन में इनके पास दो प्रोनाउन है, आई और वी, मैं और हम। यहाँ जेंडर का ध्यान नहीं रखा, कोई भी जेंडर है, मैं के लिए आई, वी के लिए हम हो गया। लेकिन सेकंड पर्सन में बिल्कुल गरीबी छा जाती है, सिर्फ यू है, चाहे तुम हो, तुम दोनों हो, तुम सब हो, किसी भी जेंडर को कोई फर्क नहीं पड़ता। और वहीं थर्ड पर्सन में ये फिर दरिया दिल हो जाते हैं, सारी गरीबी दूर हो जाती है। चार प्रोनाउन देते हैं भर भर के, आ, महिला, पुरुष, बेजान चीज, you know, और जो दोनों जेंडर के लिए एप्लीकेबल हो, ही, she, it, दे, यानी चारों जेंडर के लिए, और नंबर का भी ख्याल रखते हैं, ही और सी और it singular है, दे प्लूरल है। तो यही बात है कि संस्कृत की तरह लॉजिकल नहीं है कि सह, तौ, ते, त्वम, युवाम, यूयम, अहम, आवाम, वयम, ऐसा नहीं है ये। लेकिन जैसा है वैसा पढ़ना है और समझना है चीज़ों को। तो ये बात समझ में आ गई। Mine was a different perspective on this issue. यहाँ पे इस माइन के अंदर क्या छुपा हुआ है? माई पर्सपेक्टिव, मेरा नजरिया, मेरा नजरिया। तो ये बिल्कुल यहाँ पे करेक्ट है। ऊह, कालीचरण जी फिर पूछ रहे हैं सर कॉम्प्लीमेंट और ऑब्जेक्ट में क्या डिफरेंस है? ऑब्जेक्ट और कॉम्प्लीमेंट की बात कल हुई थी, आप तो बहुत अच्छे से पढ़ रहे थे, कहाँ गड़बड़ हो गई बात? ऑब्जेक्ट हमेशा किसी एक्शन वर्ब का होगा। क्या बात हुई थी कल? ऑब्जेक्ट जो एक्शन को रिसीव करता है। आप कमेंट ना करो, मुझे कोई दिक्कत नहीं, जब सवाल पूछो तो कमेंट करो, but while I am speaking and clearing all these concepts, listen to that carefully. कहीं भी ध्यान इधर उधर भंग किसी का नहीं होना चाहिए। एक बार ध्यान से आप सुन लेंगे, जिंदगी भर के लिए चीजें पक्की हो जाएँगी। तो आपको कल ही बताया था मैंने कि जब कोई एक्शन होता है, आपने कहा कि I am a student, यहाँ एम में कोई एक्शन हो रहा है? नहीं हो रहा है ना। स्टूडेंट क्या है यहाँ पे? आई सेंटेंस का सब्जेक्ट है, प्रोनाउन है। इसकी इंफॉर्मेशन को स्टूडेंट कंप्लीट कर रहा है कि मैं कौन हूं, मैं एक स्टूडेंट हूं। स्टूडेंट को आप ऑब्जेक्ट थोड़ी कह दोगे। तो जो भी आपके, जब आप कॉम्प्लीमेंट की बात करते हैं, सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट की, तो वहाँ वर्ब में आपको क्या मिलेगा? Is, am, are, was, were, यही सब मिलेंगे। My father was a clinical psychologist, मेरे पिता एक क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट थे। तो अब यहाँ पे my father sentence का सब्जेक्ट हो गया नाउन फ्रेज, और क्लिनिकल साइकोलॉजिस्ट वो भी नाउन फ्रेज है, लेकिन वो सब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट है। वर्ब क्या लगा हुआ है? वॉज लगा हुआ है। यहाँ कोई एक्शन वर्ब थोड़ी लगा है। Getting my point और नॉट? तो सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट जब भी होगा ना, तो आपके पास कोई लिंकिंग वर्ब होगा, यानी is, am, are, was, were, इन तरह के वर्ब होंगे। और ऑब्जेक्ट के लिए हमेशा कोई एक्शन होना चाहिए। साफ साफ शब्दों में बोल दिया मैंने कि वर्ब के बाद लिखा हर शब्द ऑब्जेक्ट नहीं होता, जो वर्ब को रिसीव कर रहा होता है उसे ऑब्जेक्ट कहते हैं।
बात समझ में आ गई? ये सारी बात समझ में आ गई सभी को? बिल्कुल आप आराम से नोट कर लीजिए। आपको वैसे क्लास नोट्स तो मिल ही रहे हैं ना, वो इसीलिए मिल रहे हैं कि वो आपके रेफरेंस के लिए रहे, बट आपको यहां भी नोट करना है, आप नोट कर लो, I have no problem at all. कोई डाउट है तो पूछ लीजिए। ये बहुत पुराना कचरा था प्रोनाउन वाला, प्रोनाउन में यही मुश्किल परेशानी क्रिएट करता है। हम उसमें बेसिक, अभी देखो हम डेफिनेशन लेवल पे बात कर रहे हैं कि हम चीज़ों को पहचान सकें। बिमलेश, कहीं कोई दिक्कत परेशानी? हाँ, आदित्य का एक सवाल आया है, इट्स का पजेसिव प्रोनाउन क्या होगा? एक्चुअली मैं प्रोनाउन बाद में चैप्टर तो पढ़ाऊंगा ही, बट अच्छा सवाल है ये, ये प्रोनाउन के समय ही मैं डिस्कस करता हूँ। देखो इट्स का पजेसिव प्रोनाउन नहीं होता है <laughs> क्योंकि इसमें बड़ा मज़ा आता है जब मैं आ, पूछता हूँ ना तो लोग कहते हैं, अब देखो एक्चुअली क्या है कि यहाँ पे ये ना ये हिज भी नहीं लिखा होता है। कारण उसका ये है कि आप अगर आंखें खोल के देखें तो पजेसिव प्रोनाउन बनाने के लिए हम सभी पजेसिव एडजेक्टिव के अंदर एक एक्स्ट्रा एस ऐड कर देते हैं। यस और नो? देयर में देयर्स कर दिया, हर्स कर दिया, योर्स कर दिया, आवर्स कर दिया, माई के लिए बस एक अलग शब्द है। तो ये दोनों बेचारे होते ही नहीं है। अब इसमें चक्कर क्या पड़ता है, क्योंकि इनका एंड ही एस से हो रहा है। देखो हिज में एस से एंड हो रहा है, इट्स में एस से एंड हो रहा है, तो अगर आप एक एस और लगा दोगे तो वो हिसिंग साउंड क्रिएट करने लगेगा, और दैट्स द रीजन कि इनका पजेसिव प्रोनाउन लिखा नहीं जाता। लेकिन अब जैसे मैं एक सेंटेंस दूं, अब आपने छेड़ दिया है तो मैं मैं अभी आपको छेड़ ही देता हूं। अब जैसे मान लो, वैसे ये प्रोनाउन चैप्टर के समय हम डिस्कस करते हैं, पहले ही कर ले रहे हो आप। This is his book, this book is his, And his is an excellent book. अब मैं आपसे नहीं पूछूंगा, मैं खुद ही बता रहा हूं क्योंकि फिर लेट होगा आपके जवाब देखने में। अब देखो, जब class में पूछता हूं ना कि इन तीनों सेंटेंस में से कितने सही हैं कितने गलत हैं, तो ज्यादातर जो स्टूडेंट्स का जवाब होता है कि सर पहला तो ठीक है, ये तो गले के नीचे उतर रहा है, ये नीचे वाले दो सेंटेंस थोड़े अजीब से लगते हैं उनको, तो वो कह देते हैं हाँ, और हमारी ये दिक्कत है अंग्रेजी में, जो हमें अजीब लगता है हम उसको गलत करार देते हैं। This is dangerous. If something feels awkward to you, that does not mean thing is wrong, it simply corresponds that you are unfamiliar with that. अगर कोई चीज आपको अटपटी लगती है तो उसका ये मतलब नहीं कि वो गलत है, वो सिर्फ आपको ये बताता है कि शायद आपको उस चीज के बारे में आइडिया नहीं है, आपको पता नहीं है। That could be the possible meaning. So this book is his, ये बिल्कुल वैसे ही है जैसे था this book is mine, जैसे था this book is yours, this book is hers, यानी सेम कहानी चल रही है। यहां पे ये हिज वही कहानी कि ये पजेसिव प्रोनाउन है, तो his he possessive pronoun के तौर पर भी काम करता है और रोल किस तरह का निभा रहा है वो आपको पता है, सब्जेक्ट की इंफॉर्मेशन को कंप्लीट कर रहा है, तो हम इसे सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट ही कहने वाले हैं। और यहाँ पे ये हिज जो है ये पजेसिव प्रोनाउन है, ये पजेसिव प्रोनाउन है, और ये सब किसका रोल निभा रहा है, ये सेंटेंस के सब्जेक्ट का रोल निभा रहा है। जानते हैं आप इस हिज के अंदर क्या छुपा है, his book छुपा हुआ है। तो हिज अकेला ही होते हुए, यानी एक ही शब्द होते हुए एडजेक्टिव और प्रोनाउन दोनों का रोल निभाता है आदित्य, ठीक है। और ये बात सभी के लिए है। और जब मैं class में पूछता हूं कि हिज अकेला होते हुए जैसे एडजेक्टिव और प्रोनाउन दोनों का रोल निभा रहा है, क्या वैसे ही इट्स भी निभाएगा, तो लोग जयकारा लगा देते हैं, हाँ सर, जैसे हिज लगा रहा है वैसे इट्स भी प्रोनाउन के तौर पर इस्तेमाल हो जाएगा। तो हमें कोई चीज रटनी नहीं, हर चीज को टेस्ट करते चलना है। अब देखें आप, अभी जैसे हमने इट्स के लिए यहां पे लिखा इट्स कलर, तो क्योंकि ये पजेसिव है, इसका हिंदी अनुवाद क्या हुआ, इसका रंग, इसका रंग, राइट। लेकिन आप जब कह रहे हो कि इट्स जो है वो प्रोनाउन का काम करेगा, तो जैसे बाकी प्रोनाउन सेंटेंस के सब्जेक्ट बन रहे हैं वैसे ये भी सब्जेक्ट बनना चाहिए, फिर तो ये भी सब्जेक्ट बनना चाहिए। और सब्जेक्ट के बाद क्या आता है, वर्ब आता है। जैसे आपने माइन is, his is लिखा है, तो आप फिर लिखिए इट्स इज, और इतने लिख, लिखते ही और बोलते ही आपकी जबान जो है वो रुक जाएगी, कलम रुक जाएगी। यार ये क्या वाहियात लिख रहा हूं मैं, इट्स इज कभी देखा है आपने? नहीं देखा। तो इसीलिए I T S जो है ये सिर्फ पजेसिव एडजेक्टिव का काम कर सकता है, या हम ये कह सकते हैं कि इट जो प्रोनाउन है हमारे पास थर्ड पर्सन का। अब मैं इसीलिए ना ये जार्गन्स नहीं बोल रहा क्योंकि मैं प्रोनाउन चैप्टर नहीं पढ़ा रहा हूं, मैं अभी बेसिक लेवल पे पहचानने की ताकत आपकी डेवलप करना चाहता हूं। और प्रोनाउन को, प्रोनाउन को पहचानना तो खैर किसी के लिए मुश्किल नहीं है, वो तो शब्द हैं, दिख ही जाता है आपको, ही हिम she it दे कुछ भी। खैर, तो ये इट जो है ना ये सब्जेक्ट का काम नहीं करता, यहां पे ये सिर्फ और सिर्फ आपका पजेसिव एडजेक्टिव होता है, I T S का पजेसिव प्रोनाउन नहीं होता, ठीक है। चलिए जी, अब बढ़ते हैं आगे एडजेक्टिव की तरफ।
मेरी कोशिश यही है कि सारे कम से कम आज हम ब्रशअप कर लें, सारे Parts of speech को ब्रशअप कर लें, उनकी फंक्शन को समझ लें। अब एडजेक्टिव का क्या फंक्शन है भाई? एडजेक्टिव का फंक्शन ये है कि ये अपने से पहले वाले दोनों को डिस्क्राइब करता है, यानी नाउन और प्रोनाउन को डिस्क्राइब करने का काम, उसको मॉडिफाई करने का काम, उसके बारे में एक्स्ट्रा इंफॉर्मेशन देने का काम कौन करता है? विशेषण करता है। फॉर एग्जाम्पल, अब यहाँ पे जो एक सबसे बेसिक बात में लोग गलतियां करते हैं वो हम समझ लेते हैं, डिस्क्राइब करता है वो तो पता है ही है सबको। अब जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे लिखा कि Neeraj is diligent, Neeraj is a diligent person, और मैं आपसे पूछूं कि इन दोनों सेंटेंसेस में से कौन से सेंटेंस में डिलीजेंट, जिसका मतलब होता है जो आदमी बड़ी हार्ड वर्किंग हो, जो हर चीज़ की डिटेलिंग में जाए, जितनी ज़रूरत है उतनी मेहनत करे, उसको डिलीजेंट कहते हैं, जैसे इंटेलिजेंट बुद्धिमान होता है। तो मेरा सवाल आपसे यह है कि इस दोनों सेंटेंसेस में डिलीजेंट कौन से शब्द में एडजेक्टिव का रोल निभा रहा है, बताइए। चलिए जी, आपका जवाब होता है पूरा, और जो जवाब आए हैं उनमें से अब मैं पढ़ूंगा नाम तो फिर टाइम लगेगा, लेकिन दिख रहा है कमेंट में कि 80% लोगों ने ये जवाब दिया कि सर सेकंड में है, और 20% लोगों ने सही जवाब दिया है कि सर दोनों में है। तो जो सही जवाब है वो है कि दोनों में डिलीजेंट शब्द एडजेक्टिव ही है।
दोनों में ही एडजेक्टिव है, बस इस लेवल पे हम कंफ्यूज होते हैं। आप जब ये कहते हो कि यार adjective is a word that describes a noun और प्रोनाउन, एडजेक्टिव वो शब्द होता है जो किसी नाउन और प्रोनाउन को डिस्क्राइब करे, तो फिर यहाँ पे ये डिलीजेंट नीरज को ही तो डिस्क्राइब कर रहा है, नीरज नाउन है, नाम है एक इंसान का, तो हमें क्यों ये अटपटा लगने लग जाता है कि नहीं ये एडजेक्टिव नहीं है, ये बिल्कुल एडजेक्टिव है। और जब भी किसी सेंटेंस का एंड किसी एडजेक्टिव से होता है तो उसे हम कहते हैं प्रेडिकेटिव एडजेक्टिव, प्रेडिकेटिव एडजेक्टिव, ठीक है। जैसे आपने बचपन में सब्जेक्ट प्रेडिकेट पढ़ा ना, तो सब्जेक्ट के बाद जो भी कुछ लिखा रहता है वो प्रेडिकेट कहा जाता है, तो लैटर पार्ट जो दूसरा हिस्सा है। तो ये ध्यान में रखेंगे आप कि जब भी एडजेक्टिव से एंड होता है तो उसे प्रेडिकेटिव कहते हैं, और पर्सन यहाँ पे नाउन है, और नाउन के पहले जब एडजेक्टिव लग लग करके उसको डिस्क्राइब करता है, उसके एट्रीब्यूट्स बताता है, उसके ट्रेट्स बताता है, लक्षण बताता है, तो उसे एट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव कहा जाता है। तो ये आपको क्लैरिटी होनी चाहिए, ठीक है, तब हम उसे एट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव कहते हैं। इसका भी अपना एक कारण है, वो जब हम एडजेक्टिव चैप्टर पढ़ेंगे तब उसकी पड़ताल करेंगे कि क्यों ज़्यादातर लोग ये सोचते हैं कि एडजेक्टिव हमेशा पहले ही आएगा। जो क्वालिटी वाले एडजेक्टिव होते हैं ना, वो दोनों तरीकों से इस्तेमाल होते हैं, यानी वो प्रेडिकेटिवली भी इस्तेमाल होते हैं। जैसे आप किसी को कह लो, मैं कहूं कि Rajiv is honest and Rajiv is an honest man, दोनों में ऑनेस्ट एडजेक्टिव है। राजीव इज ऑनेस्ट कहा जब मैंने, तो ऑनेस्ट से सेंटेंस एंड हो रहा है, प्रेडिकेटिव हो गया। Rajiv is an honest man में मैन से पहले आ गया तो एट्रीब्यूटिव हो गया। मैं कहूं this marker is black, this marker is black, तो this marker noun phrase sentence का सब्जेक्ट है और ब्लैक इसकी क्वालिटी बता रहा है। और वही मैं कह दूं this is a black marker, तो अब मार्कर नाउन हो गया, मार्कर से पहले ब्लैक आ गया तो वो एट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव हो गया। This is a white board, board से पहले व्हाइट आ गया तो आपका एट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव है। दिस बोर्ड इज व्हाइट, तो व्हाइट अगेन कलर के जरिए आप उसको डिस्क्राइब कर रहे हैं तो वो प्रेडिकेटिव हो गया। तो एज सिंपल एज दैट, ठीक है। तो ये आपका एडजेक्टिव है जो किसका काम डिस्क्राइब करना होता है, नाउन प्रोनाउन, इस नीरज की जगह आप ही लगा लीजिए, कोई फर्क नहीं पड़ता। आइए अब सबसे इंपॉर्टेंट जो एक चैप्टर होता है, जब हम ग्रामर का पोर्शन शुरू करेंगे तो हम शुरुआत भी यहीं से करेंगे वर्ब के साथ, क्योंकि सेंटर में बैठा हुआ है चैप्टर। जैसे आप सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट करते हो तो वही वाली बात कि सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग वर्ब होना चाहिए, सब्जेक्ट नाउन और प्रोनाउन बनेंगे और नाउन प्रोनाउन के अनुसार वर्ब लगेगा, यानी नाउन प्रोनाउन से भी इस चैप्टर का लेना देना है। उसके बाद वर्ब ही टेंस को डिसाइड करता है कि भाई तो वर्ब का सीधा लेना देना टेंस के साथ। वर्ब को डिस्क्राइब कौन करता है? एडवर्ब करता है, तो एडवर्ब के साथ भी इसका संबंध है। स्टेटिव जो वर्ब्स होते हैं हमारे, उनको डिस्क्राइब कौन करता है? उनको एडजेक्टिव करता है, तो एडजेक्टिव के साथ भी वर्ब के एक टाइप का नाता रिश्ता है। फिर उसी वर्ब में आपको मिलता है non finite verb, gerund, infinitive, participle. जैसे जब आप कहते हैं कि walking is a good exercise, कोई पूछे बेटा वॉकिंग क्या है, तो वॉकिंग यहाँ वर्ब थोड़ी है, वॉकिंग यहाँ जिरंड है जो कि सेंटेंस का सब्जेक्ट है, यानी नाउन का रोल निभा रहा है। कोई कहे कि आई लाइक सिंगिंग, तो यहाँ सिंगिंग जो है वो क्या है, वर्ब है क्या? नहीं, वर्ब तो लाइक है।
क्या लाइक करते हो? गाना। वहां गाना नाउन का काम कर रहा है, जिरंड जिसे कहा जाएगा, क्योंकि जिरंड को हम वर्बल नाउन कहते हैं। तो ये सब चीजें जुड़ी हुई हैं वर्ब के साथ। तो वर्ब एक सेंटर में बैठा हुआ बड़ा इंपॉर्टेंट और पिविटल चैप्टर है। और Grammar के पोर्शन में जब हम वर्ब पढ़ेंगे तो आप ये मान के चलिए कि कम से कम आपकी तीन से चार क्लासेस इसमें खर्च होंगी पूरी की पूरी, लेकिन इससे आपकी पकड़ बड़ी मजबूत हो जाएगी, सेंटेंस की समझ। मैं आपको इन्फिनेटिव के सारे एडवांस स्ट्रक्चर कराऊंगा, जिस जो आप देखते हो तो आपको लगता होगी कोई हाई फाई english. अब इन्फिनेटिव में लोग टू प्लस we one तो जान रहे होते हैं, I want to go, मैं जाना चाहता हूँ, लेकिन आ, वहीं पे अगर ये लिखा जाए कि it seems या she seems to be living in this society for a long time, तो अब ये लगेगा यार ये कौन सी अंग्रेजी, सीम्स के बाद टू बी लिविंग ये कौन सी है, तो आपको बाउंस करने लग जाती है अंग्रेजी, right. He pretended to have forgotten my name, फिर आपको फिर बाउंस करता है ये कौन सी अंग्रेजी है, ही प्रिटेंडेड, फिर हैव और फॉरगॉटन, पास्ट भी है परफेक्ट भी है, ये है क्या, तो आप सरेंडर मार देते हो वहां पे। तो ये सारे कचरे वर्ब के चैप्टर में साफ होंगे। इन्फिनेटिव के जितने भी स्ट्रक्चर हैं, प्रोग्रेसिव इन्फिनेटिव, जैसे मैंने अभी जो बोला ये परफेक्ट इन्फिनेटिव का उदाहरण था कि उसने ऐसा बहाना किया कि जैसे वो मेरा नाम भूल चुकी है। She pretended to have forgotten my name, तो प्रिटेंडेड आपका मेन वर्ब हो गया, और नॉन फाइनाइट हमेशा मेन वर्ब यानी फाइनाइट वर्ब के बाद आता है। तो अभी सब मैं इतना बोलूंगा तो आप परेशान हो जाओगे, लेकिन मैं बस आपको ये इशारा कर रहा हूं कि हमें चीजों की क्लैरिटी क्यों नहीं है, क्योंकि सतही तौर पर पढ़ाई करी है। और मैं हमेशा जो, क्योंकि आपका देखो पूरा पेपर रीडिंग स्किल्स पे ही आपको समझ में आ चुका है अब तक। भाई क्या देखा था हमने सिलेबस के अंदर पहले दिन, English usage, parajumble, para completion, odd one out, क्या है ये, हर जगह पैराग्राफ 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 आ रहा है। Cloze test paragraph, fillers paragraph, grammar based question paragraph. आपने देखा होगा मैंने शीट जो अपलोड करी है आपकी ओरिएंटेशन सेशन वाली, परसों की जो शीट है, उसमें पहले दो क्वेश्चन अभी मैंने सॉल्व नहीं कराए थे, बाकी तो मैंने टिक लगा के आपको दे भी दिया था क्योंकि इजी क्वेश्चन थे। लेकिन पहला क्वेश्चन देखना, पहला और दूसरा, क्योंकि मैंने अलग अलग तरह के क्वेश्चंस का आपको बस एक्सपोजर दिया था ओरिएंटेशन सेशन में। वहां भी एक बात को चार तरीकों से लिखा गया और वो Grammar का क्वेश्चन है कि दिए गए सेंटेंस को पढ़ो और उसी बात को चार तरीकों से लिखा गया, ये बताओ कि इसमें कौन, वो भी बहुत आसान क्वेश्चन होता है। जैसे आपने देखा था बाकी क्वेश्चन पैराजम्बल के क्वेश्चन भी हम बीस पच्चीस सेकंड में सॉल्व कर सकते तो वो भी कर लोगे, लेकिन क्योंकि मैंने लाइव नहीं कराया था इसलिए मैंने सॉल्व नहीं कराया कि जब क्वेश्चन आएगा टॉपिक हम करेंगे तो फिर उस क्वेश्चन को मैं सॉल्व करा दूंगा, आपको अप्रोच सिखा दूंगा। तो कहने का मतलब कि Grammar बेस्ड क्वेश्चन भी पैराग्राफ में है, यानी पूरा पेपर आपका पैराग्राफ पैराग्राफ खेल रहा है, अंग्रेजी के सेंटेंसेज ही होंगे। जिसको एक सेंटेंस पढ़ने में कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, उसको नहीं समझ आ रहा है she pretended to have forgotten my name, इसका क्या मतलब हुआ, तो वो बेचारे को अंग्रेजी में इंटरेस्ट कहां से पैदा होगा। इसीलिए हम ये Grammar प्राइमर कर रहे हैं और चीजों को डिटेल्ड मैनर में समझ रहे हैं।
बैंकिंग के बैच में ऐसे डिटेल्ड मैनर में grammar कहीं नहीं पढ़ाई जाती, हर जगह ये हंड्रेड इंपॉर्टेंट रूल, डेढ़ सौ इंपॉर्टेंट रूल ऐसे कराया जाता है, चाहे यूट्यूब पे देख लो, कहीं भी देख लो। लेकिन मैं हमेशा जड़ से पढ़ाई कराता हूँ, बैच कहीं भी कोई भी हो, कि आपको बीच में कहीं फिर दिक्कत पैदा ना हो। अगर एक सीखने वाला बच्चा है तो उसे कभी कोई दिक्कत नहीं होगी। तो आइए अब वर्ब की बात करते हैं। ईश्वर उसके बारे में बात जो है वो हो जाएगी बाद में, कभी मेंस में कितने नंबर का आता है, क्या आता है, ठीक है। मेंस में अब वैसे मैंने जब सिलेबस डिस्कशन किया था तो ये बात बताई थी कि मेजर चंक आरसी का होता है, वहां पे पैंतीस में से पंद्रह आरसी आ सकता है, बट कुछ फिक्स्ड नहीं होता, तो इसीलिए सारे टॉपिक पढ़ते हैं। अब मैं अगर आपसे पूछूं कि वर्ब की डेफिनेशन क्या है, तो वही वाली बात कि हम बोलते हैं verb is an action word, right. ये अधूरी बात है, आपको याद होगा वो सज्जन का जो मैंने एग्जाम्पल आपको दिया था एक, जो बेचारे पहले ही टॉपिक में लिखा था सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट, पहली या दूसरी class में एग्जाम्पल लिया था ना, उन्होंने भी यही बोला था। और जब मैंने कहा कि you are intelligent में आर क्या है, उन्होंने कहा वर्ब। मैंने कहा कोई एक्शन हो रहा है, कहा नहीं। तो वही बात है, डेफिनेशन और समझ हमें अधूरी होती है तो चीज़ें डिस्टर्ब करती हैं, परेशान करती हैं। वर्ब एक्शन की भी सूचना देता है, वर्ब ऑफ वर्ब जो है वो स्टेट ऑफ बीइंग भी बताता है। बीइंग इंसान सामान किस अवस्था में है, ये सूचना देने में भी वर्ब मदद करता है। और वर्ब में आपके पास वर्ब ऑफ पोजेशन जो है ये भी आ जाता है, हैज have had थोड़े से अलग बिहेव करते हैं। अब थोड़ा एग्जाम्पल देखते चलो आप। He wrote this story, he wrote this story, ठीक है। He is honest, he is honest. अब यहां पे क्या नजर आ रहा है दो सेंटेंस में, जब हम एक्शन वर्ड की बात कर रहे हैं तो यहां पे ये रोट एक्शन वर्ड है, ये मेन वर्ब है। तो जब हम एक्शन वर्ड बोलते हैं तो एक्चुअली हमारा इशारा होता है मेन वर्ब की तरफ, यानी वो सारे शब्द जो किसी न किसी क्रिया का आभास आपको कराते हैं। तो जो मेन वर्ब है वही एक्शन वर्ड है। पहली बात तो ये क्लैरिटी रखो। हवा हवा में वही बात कि कोई वाइवा थोड़ी जाकर के रटा हुआ डेफिनेशन सुना देना या कहीं लिख के आना है एग्जाम में, अब तो समझ चाहिए हमें। तो जब हम एक्शन वर्ड बोलते हैं तो हमेशा कोई ना कोई मेन वर्ब होगा, जैसे write, wrote, written, go, went, gone, right, bring, brought, brought. तो ये सब के सब एक्शन के वर्ब हैं, sing, sang, sung. So action word clear हो गया, मेन वर्ब। लेकिन यहां पे जब आप देख रहे हो ही is honest, अब मैं पूछूं आपसे इज क्या होता है, तो जो एक रटी हुई डेफिनेशन बचपन की समझ होती है, sir is am are was were, ये सब हेल्पिंग वर्ब होते हैं, ये हम बेबाक तरीके से बोल जाते हैं, क्योंकि अगेन वहां भी रटा था, समझा नहीं था। हेल्पिंग आप इनको तब कहते हो जब ये लिटरली हेल्प कर रहे होते हैं, जब ये किसी मेन वर्ब से पहले आकर के उसको हेल्प कर रहे होते हैं उसके टेंस को डिसाइड करने में। अब जैसे मैं यहाँ एक सेंटेंस और लिखता हूँ, फिर दोनों ही इज की पड़ताल कर लेते हैं, right. He is writing a story, जैसे मान लो मैंने ये लिखा, he is writing this story, ऊपर वाले के साथ ही कनेक्ट कर देते हैं। अब जब he is writing this story बोल रहे हो तब इस इज को आप क्या कहोगे? अब इस इज को आप हेल्पिंग वर्ब कह पाओगे, क्योंकि ये एक मेन वर्ब से पहले आकर के हेल्प कर रहा है उसको उस सेंटेंस के टेंस को डिसाइड करने में। पूरी बात ध्यान से सुनना, क्या बोला मैंने? इज एक मेन वर्ब से पहले लग करके उस मेन वर्ब को हेल्प कर रहा है इस पर्टिकुलर सेंटेंस के टेंस को डिसाइड करने में। जैसे कि अगर मैं इस इज की जगह पे अभी अगर वॉज लगा दूं तो ये सेंटेंस कौन से टेंस में चला जाएगा? पास्ट टेंस में चला जाएगा। He was writing this story, Hindi अनुवाद क्या हो जाएगा? वह ये स्टोरी लिख रहा था। और यहाँ पे क्या हिंदी मतलब है? आ, वह ये स्टोरी लिख रहा है। तो मेन वर्ब में तो कोई पड़ताल चेंज नहीं हुई, उसमें कोई चेंज नहीं हुई, राइटिंग राइटिंग ही था। लेकिन इज को अगर मैंने वॉज कर दिया तो यहाँ टेंस में पूरी तरीके से बदलाव आ गया, इसीलिए ये इनको हेल्पिंग कहा जाता है। अगर ये मेन वर्ब से पहले आकर के लग रहे हैं और उसका टेंस डिसाइड कर रहे हैं तो हेल्पिंग कहे जाएंगे, ये नहीं कि कहीं भी इज को आप हेल्पिंग बोल दोगे। और ये वाला जो इज है ना, इसको हम कहते हैं स्टेटिव वर्ब। ये स्टेटिव वर्ब है। और जो दूसरा एस्पेक्ट आप देख रहे हैं वर्ब का, जो मैंने यहाँ लिखा है स्टेट ऑफ बीइंग, उसके लिए ये उदाहरण है। एक्शन वर्ड के लिए ये उदाहरण था। ये स्टेट ऑफ बीइंग है। यहाँ बीइंग कौन है, इंसान कौन है, ही, ये प्रोनाउन है। और उसको डिस्क्राइब करने में मदद कौन कर रहा है, ये इज। और जो शब्द डिस्क्राइब कर रहा है उसे हम क्या कहेंगे, वो एडजेक्टिव है। वो एडजेक्टिव है। यही तो बात हमने समझी थी कि सब्जेक्ट वर्ब ऑब्जेक्ट जो हम रट लेते हैं, वर्ब हमेशा कोई एक्शन वर्ड होगा तब उसके बाद जो आएगा वो ऑब्जेक्ट है कि जो उस एक्शन को रिसीव कर रहा है। इज में कोई एक्शन थोड़ा ही हो रहा है। इज के जरिए ही की इसका स्टेट आप बता रहे हो, उसकी अवस्था बता रहे हैं कि वो कैसे, क्या है, किस हाल में है। जैसे आपको he is happy, he is sad, तो यहाँ हैप्पी और सैड क्या है, ये भी एडजेक्टिव है जो इज का हाल ही बता रहे हैं। इज कैसा है, ही इज ऑनेस्ट, वो ईमानदार है, ये उसका ही का हाल ही है, उसकी अवस्था है, उसको डिस्क्राइब किया जा रहा है, उसके गुण की बात की जा रही है, उसके क्वालिटी की बात की जा रही है। और जो नाउन और प्रोनाउन की क्वालिटी की बात करता है उसको एडजेक्टिव कहते हैं। तो जब भी एडजेक्टिव का इस्तेमाल होगा तो जो is am are was were लगा, कोई कहे I am happy, तो यहाँ एम को हेल्पिंग वर्ब थोड़ी बोल दोगे, हैप्पी कोई मेन वर्ब थोड़ी है, हैप्पी तो एडजेक्टिव है। तो एम आई का स्टेट बताने में मदद कर रहा है तो उसको क्या कहा जाएगा, उसको स्टेटिव वर्ब कहा जाएगा। तो अब इतनी चर्चा के बाद निचोड़ क्या निकला कि आगे से हम is, am, are, was, were इन शब्दों को हेल्पिंग वर्ब तब बोला करेंगे जब इनके बाद कोई मेन वर्ब होगा, और अगर इनके बाद कोई मेन वर्ब नहीं है तो हम इन्हें स्टेटिव वर्ब के नाम से जानते हैं। और ऐसे हाल में इन शब्दों के तुरंत बाद कोई ना कोई विशेषण का शब्द लगेगा। जैसे कहा जाए she was really intelligent at that time, तो she was intelligent या रियली एडवर्ब हो गया, मेन वर्ब तो कोई नहीं है यहाँ पे, तो वाज को हम क्या बोलेंगे, स्टेटिव वर्ब बोलेंगे, right. They were really strong या they were strong at that time, so यहाँ पे भी दे प्रोनाउन हो गया, स्ट्रांग क्या है, एडजेक्टिव है, वर क्या कहा जाएगा, स्टेटिव वर्ब कहा जाएगा। They are strong, again present की बात कर रहे हो, प्रेजेंट का स्टेट बता रहे हो, वो स्ट्रांग है, वे स्ट्रांग हैं, वो मजबूत है, तो ये सब स्टेटिव है। लेकिन वहीं पे आप they are playing football and she is singing a song and he was playing cricket, अब इन इनमें लगा लो आप, कोई दिक्कत नहीं, इन सभी में हम इनको क्या बोलेंगे, हेल्पिंग वर्ब बोलेंगे, ठीक है। अब आइए इधर थोड़ा पोजीशन की तरफ। यहां पे लोगों को क्या दिक्कत होती है, दो सेंटेंस मैं लिखता हूं यहां पे। I have, I have a book, simple सा सेंटेंस लिख रहा हूं, लंबा क्या लिखना, बात तो इतने में समझ में आ जाएगी। And I have bought a book. अब आप देखो यहां पे बताने में तो खैर किसी को कोई दिक्कत नहीं है कि सर हैव यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है, क्योंकि ये बॉट जो है ये मेन वर्ब है और मेन वर्ब से पहले जब आकर के हेल्प कर रहा है टेंस को डिसाइड करने में तो हम उसे हेल्पिंग बोलते हैं। अब I have bought a book यानी मैंने एक बुक खरीदी है। अगर मैं यहीं पे हैड बॉट कर देता, I had a, I had bought a book, तो मैंने एक बुक खरीदी थी, ये पास्ट परफेक्ट में चला जाता। तो ये तो हमें समझ में आता है। लेकिन जब आई हैव अ बुक आता है तो बच्चे रटा हुआ जवाब देते हैं, जैसे उनको ध्यान में होता है कि is am are was were जब अकेले हैं यानी उनके बाद कोई मेन वर्ब नहीं तो हम उन्हें स्टेटिव वर्ब बोलते हैं। तो वैसे ही हैज हैव हैड के बाद जब कोई मेन वर्ब ना हो तो इसको भी स्टेटिव बोल दिया जाता है। नहीं, ये अलग बिरादरी है, ये अलग क्लास है, राइट। तो हैज हैव हैड अगर बिना बिना मेन वर्ब के इस्तेमाल हो रहे हैं यानी इनके बाद कोई मेन वर्ब नहीं है, तो ये एक्चुअली काम किसका करते हैं, ये काम करते हैं पोजीशन बताने का कि आप कोई चीज रखते हैं, आपकी किसी चीज पे मालकियत। तो अगर आई हैव अ बुक आपने कहा, आई हैव अ कार कहा, आई हैव अ फ्लैट कहा, तो उसका क्या मतलब, मेरे पास एक किताब है, मेरे पास एक फ्लैट है, मेरे पास एक कार है, या मैं कार रखता हूं, ये सेंस हुआ। या आपने कहा कि I had a book on macro economics but I don't have that book as of now, तो आई हैड अ बुक यानी मेरे पास एक किताब थी, वहाँ हैड को पास्ट परफेक्ट का हेल्पिंग वर्ब नहीं बोलोगे, वो आपका सेकेंड फॉर्म हो गया मेन वर्ब ऑफ पोजीशन का। तो ये हमें ध्यान में रखना है कि जब हम वर्ब ऑफ पोजीशन की बात करते हैं तो इसमें भी तीन फॉर्म हो जाएगा। जैसे वर्ब का कोई भी मेन वर्ब का एक्शन वर्ड का तीन फॉर्म होता है ना, present form, past form and past participle form. तो उसी तरीके से यहाँ पे आप देखेंगे तो प्रेजेंट फॉर्म में हैज और हैव आ जाता है। जैसे अगर मैं अभी यहाँ पे ही लिखूं तो ही हैज हो जाएगा, आई है तो हैव हो गया। सेकेंड फॉर्म में हैड हो जाता है और थर्ड फॉर्म में भी हैड होता है, जब ये वर्ब ऑफ पोजीशन के तौर पे इस्तेमाल होते हैं तब। और हेल्पिंग वर्ब में तो खैर आपको पता ही है, दो हैज और हैव आप लगा रहे होते हो प्रेजेंट परफेक्ट में, हैड लगा रहे होते हो आप पास्ट परफेक्ट में, और फ्यूचर परफेक्ट में विल हो शैल हो, उसके बाद तो हैव ही लगता है। तो हेल्पिंग वर्ब के तौर पे तो आपको इनकी पहचान है, बट ये यहाँ पे इस तरीके से इस्तेमाल होते हैं। बात क्लियर हो गई? तो वर्ब के लिए अभी for the time being this much information is more than sufficient so that कि आप आइडेंटिफाई कर पाए एक सेंटेंस में। बाकी जैसे मैंने बताया कि जब हम चैप्टर पढ़ेंगे तो बहुत डिटेलिंग में जाएंगे, मेन वर्ब कैसे सवाल पूछे जाते हैं उससे, कंफ्यूजिंग वर्ब पेयर्स क्या होते हैं, हेल्पिंग वर्ब में फिर आपके पास आ जाता है primary helping verbs and modals, इन दोनों को समझेंगे। मॉडल्स में पार्शियल मॉडल्स का केस है, एक्सेप्शन का, वो देखेंगे। फिर नॉन फाइनाइट वर्ब्स आप पढ़ोगे जिसको हम एडवांस वर्ब कहते हैं, जेरंड, इन्फिनिटिव, पार्टिसिपल, ये सब मेरे साथ इस बैच में पढ़ोगे आप। अभी हो सकता है अगले ही वीक पढ़ ले, शुरुआत grammar से ही कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। तो आ, ये सारे एरियाज कवर करेंगे। ट्रांजिटिव एंड ट्रांजिटिव वर्ब, ये भी वर्ब का एक प्रकार है। रेगुलर इररेगुलर वर्ब, तो खैर ये एग्जाम में नहीं पूछा जाता, ये ज्ञान की बात है बस। तो ये सब डिटेलिंग में चैप्टर के दौरान पढ़ेंगे। अभी हम बस डेफिनेशन को ब्रशअप कर रहे हैं कि अपने बेसिक डेफिनेशनल कचरे जो हैं वो साफ कर लें। आइए अब बात होती है एडवर्ब की। एडवर्ब, अब अगर पूछा जाए व्हाट इज एडवर्ब, तो कई सारे लोगों के मन में ये होता है कि यार एडवर्ब में वर्ब लगा, यानी जो वर्ब की विशेषता बताए। हिंदी में भी हम उसको क्रिया विशेषण कहते हैं, बट ये थोड़ा कंफ्यूजिंग मामला है। अगर आपको यही बस पता है तो दिमाग में आप ये रख सकते हैं कि नाउन और प्रोनाउन को छोड़ के बाकी सबको डिस्क्राइब करने की जिम्मेदारी एडवर्ब की है। और एक्चुअली ये जो, जो दोनों चैप्टर्स हैं हमारे, जब सिलेबस देखिएगा आप, जहां मैंने टॉपिक्स लिखे हैं सारे, वहां एडजेक्टिव एडवर्ब के साथ मैंने लिखा है ब्रैकेट में मॉडिफायर्स, यानी जो हमारे आठों Parts of speech है ना, उनमें से यही जो दो हैं एडजेक्टिव और एडवर्ब, इनका काम विशेषता बताना होता है। तो नाउन और प्रोनाउन की विशेषता एडजेक्टिव बता रहा होता है, और एडवर्ब की परिभाषा क्या है कि adverb is a word that describes the meaning of a verb comma an adjective और another adverb in the same sentence.
ठीक है, तो यानी एडवर्ब जो है वो वर्ब को भी डिस्क्राइब करता है, एडवर्ब एडजेक्टिव को भी डिस्क्राइब कर लेता है, और एक एडवर्ब उसी सेंटेंस में इस्तेमाल हुए दूसरे एडवर्ब को भी कर लेता है। तो ये छोटा सा आपको स्ट्रक्चर जो है ये ध्यान में रखना है, noun, pronoun, adjective, verb, adverb. अभी तक इतनी चर्चा की है हमने, और इसमें क्या बात ध्यान में रखनी है कि एडजेक्टिव का काम अपने से ऊपर वाले दोनों को डिस्क्राइब करना है, और एडवर्ब का काम क्या, क्या परिभाषा बोली, adverb is a word that modifies a verb comma an adjective और another adverb in the same sentence, यानी ये तीनों को डिस्क्राइब कर रहा होता है। आइए फटाफट सेंटेंस लिख लेते हैं कि क्लैरिटी आ जाए हमें। <clears throat> आपने लिखा अगर कि she speaks fluently, she speaks fluently, she speaks quite fluently, and she is a very fluent speaker. तीनों बातों के लिए तीन सेंटेंस। She speaks fluently में क्या नजर आ रहा है, स्पीक्स वर्ब है, और फ्लुएंटली वो कैसे बोलती है ये उसको डिस्क्राइब कर रहा है। तो यहां पे इसको कहा जाएगा एडवर्ब ऑफ मैनर। क्यों मैनर? Because ये शब्द जवाब दे रहा है इस सवाल का, how does she speak, वो कैसे बोलती है। तो कोई भी चीज कैसे की जाती है वो उस कर, उस काम को करने का तरीका ही है, मैनर ही है। तो आप वहां पे she speaks fluently में यहां जो एडवर्ब है हमारा ये किसको डिस्क्राइब कर रहा है, ये वर्ब को डिस्क्राइब कर रहा है। दूसरे सेंटेंस में क्या नजर आ रहा है, she speaks quite fluently. ये तो दोनों क्लियर है आपको, सब्जेक्ट और वर्ब। ये फ्लुएंटली भी आपको पहले से क्लियर है कि भाई ये तो एडवर्ब ऑफ मैनर है। एक शब्द और यहां पे बीच में आ गया और वो आ गया क्वाइट। क्वाइट भी यहां एडवर्ब है और इस, ये किस तरह का एडवर्ब है, इसे कहा जाएगा एडवर्ब ऑफ डिग्री। ये एक्चुअली डिग्री को थोड़ा सा बढ़ा रहा है कि वो काफी तेज बोलती है, यानी उसकी बोलने में फ्लुएंसी काफी है, इसका ना काफी अच्छा है, ये तो अच्छा है आपने बोला उस चीज के बारे में, राइट। उसकी परफॉर्मेंस अच्छा था, उसने अच्छा परफॉर्म किया, उसने अच्छा परफॉर्म किया, उसने काफी अच्छा परफॉर्म किया। तो उसने अच्छा परफॉर्म किया, परफॉर्म वर्ब में अच्छा किया, यानी उसके परफॉर्म करने को डिस्क्राइब कर रहे हो। She performed well, she performed well, और well is adverb of manner, but आपने कहा उसने काफी अच्छा परफॉर्म किया, यानी अब उसकी अच्छाई की डिग्री को आप थोड़ा बढ़ा रहे हैं। तो she performed quite well और pretty well. So here this quite और pretty is what, that is adverb of degree. Same कहानी यहां पे है, she speaks quite fluently. और यहां पे क्या नजर आ रहा है कि एक एडवर्ब दूसरे एडवर्ब को, जो मैंने ये एरो घुमाया हुआ है ना कि एडवर्ब दूसरे एडवर्ब को भी डिस्क्राइब कर सकता है, तो वो कहानी आपको यहां नजर आ रही है।
कि क्वाइट एक्चुअली फ्लुएंटली को डिस्क्राइब कर रहा है। यहाँ ये एडवर्ब वर्ब को कर रहा था, यहाँ एक एडवर्ब दूसरे एडवर्ब को कर रहा है। और ये इस तरह के सेंटेंसेस तो बचपन से बोल रहे हो, पढ़ रहे हो आप, she is very beautiful, he is very intelligent, कुछ भी इस तरह का। तो ये स्पीकर जो शब्द है ये नाउन है, फ्लुएंट जो नाउन के पहले आकर के उसको डिस्क्राइब करे एडजेक्टिव हो गया। और यहाँ पे ये वेरी जो है ये आपका एडवर्ब है, अगेन एडवर्ब ऑफ डिग्री है, जो कि इस फ्लुएंट वाली क्वालिटी की डिग्री को बढ़ा रहा है। तो इस केस में आपने क्या देखा कि एक एडवर्ब जो है वो एडजेक्टिव को डिस्क्राइब कर रहा है, जो कि एरो घूम करके यहाँ पे आया हुआ है। तो ये एडवर्ब की कहानी है। अब यहाँ पे एक छोटी सी बात मैं और भी ऐड करूंगा, इस बात का भी आप ध्यान रखेंगे कि एक ही शब्द एडजेक्टिव और एडवर्ब दोनों का रोल निभा सकता है, ये नहीं कह रहा हूं निभाता है, निभा सकता है, राइट। और वही बात जो सबसे पहले हमने सीखी थी आज की पहली स्लाइड भी जब शुरू हुई, जो कल की class थी grammar प्राइमर का पहला जो आपका लेक्चर था, उसमें हमने ये दो एरो बनाए थे कि grammar is all about word selection and word placement, यानी एक ही वर्ड की प्लेसमेंट अगर चेंज करोगे तो वो एडजेक्टिव और एडवर्ब दोनों का रोल निभा सकता है। एक एग्जाम्पल ले लेते हैं, अभी जबान से निकला ही है वही लिख देता हूं मैं यहाँ पे। अगर आपने मान लो ये कहा है कि she is pretty, she is pretty, right, या आपने ये कहा कि she is a pretty girl, she is a pretty girl, and फिर आपने कहा कि she is pretty good, she is pretty good in singing. अब जितना ज्ञान आपको दिया उस ज्ञान के आधार पे बताएं आप, इन तीनों सेंटेंसेस में प्रिटी वर्ड जो है वो कॉमन है। प्रिटी का ग्रामेटिकल प्रोफाइल बताओ मुझे क्या है, और मैं बता दूं जो अभी तक डिस्कस हमने किया उसी में से है, प्रेपोजिशन कंजंक्शन नहीं है, तो बता दीजिए मुझे फटाफट। बिमलेश क्या बोला मैंने, कुछ और बोल रहा हूँ, कितनी बार एक बात को बताना पड़ेगा सर, Parts of speech को डिटेल्स में ही पढ़ाएंगे ना, ये प्राइमर है, इंट्रोडक्शन है। अभी बताया ना कि चार, तीन चार क्लासेस मिनिमम लगेंगी वर्ब को पढ़ने में, फिर वही सवाल पूछ रहे हो भाई। सिलेबस में क्या लिखा था, ऐसा थोड़े है कि बस फुहारा मार के छोड़ दूंगा तुम्हें, पूरा पढ़ेंगे भाई, don't worry. लेकिन जब प्राइमर मैं कराता हूं ना, तो प्राइमर का ये पर्पस होता है कि ये class खत्म होने के बाद, जैसे अभी आप देख रहे हो वर्ड के ऊपर, फिर हम फ्रेज की class लेंगे, क्लॉजेज को समझेंगे, डेफिनेशन, इन सभी को पहचानेंगे, इन सभी की शीट्स आपको मिलेंगी। मंडे की class में हम क्वेश्चन प्रैक्टिस करेंगे और सेंटेंस तक चीजों को समझ लेंगे। तो होपफुली जो आपका प्राइमर है ये मंगलवार तक शायद खत्म हो, मंगलवार तक शायद वो ये टॉपिक खत्म हो हमारा, मंगलवार या हो सकता है कि बुधवार को भी चला जाए, लेकिन इतने के बाद आपकी अंग्रेजी बहुत आसान हो जाएगी। चैप्टर तो हम बाद में डिटेल में पढ़ेंगे ही ये सारे।
सही बताना, इज्जत रख लेना इतना बोलने का। वेरी गुड। तो पहला वाला जो प्रिटी है ये भी जानते हैं आप, ये भी एडजेक्टिव है। अभी पढ़ा है आपने किस तरह का एडजेक्टिव है भाई, प्रेडिकेटिव एडजेक्टिव है, जब भी एडजेक्टिव से एंड हो तो। और यहाँ ये गर्ल नाउन है, नाउन के पहले आया हुआ प्रिटी, तो ये क्या हो गया, ये एट्रीब्यूटिव एडजेक्टिव हो गया, कोई दिक्कत नहीं है आपको। और यहीं पे जब हमने कहा कि she is pretty good in singing, तो अब गुड यहाँ पे एडजेक्टिव है, और जो शब्द एडजेक्टिव को डिस्क्राइब करे उसे एडवर्ब कहते हैं। और ये एडवर्ब ऑफ डिग्री हो गया कि वो गाने में काफी अच्छी है। क्या सिंगिंग यहाँ पे वर्ब है? नहीं साहब, ये जिरंड है। देखो इन प्रपोजिशन आया है ना, प्रपोजिशन किसके पहले पोजीशन होता है, नाउन या प्रोनाउन के। तो ये सिंगिंग यहाँ पे जिरंड को क्या कहा जाता है, वर्बल नाउन। ये एक्टिविटी है, ये जिरंड है, जिरंड है इसका मतलब नाउन का रोल निभा रहा है, एक्टिविटी की बात कर रहा है, ये एक्शन की बात नहीं कर रहा। अब देखो मैंने एक छोटा सा शब्द बोला, उसके लिए भी बात बताई दूं, एक्टिविटी एक्शन क्लियर कर लो। अगर मान लो लिखा हुआ है she is singing, she is singing a song, और दूसरा है कि she likes singing. अब मैं आपसे पूछूं कि मुझे बताओ एक्टिविटी क्या है इसमें, एक्शन क्या है? देखने में तो वही सिंगिंग है भाई, ये जो है ये एक्टिविटी है, ये एक्टिविटी है कि गाने को एक एक्टिविटी के तौर पे, हॉबी के तौर पे वो लाइक करती है। ये वर्ब थोड़ी है, वर्ब को हम एक्शन बोलते हैं। तो ये सिंगिंग आपका एक्शन है, ये आपका एमवी है, मेन वर्ब है, और इज यहाँ पे हेल्पिंग वर्ब है। यहाँ पे लाइक्स मेन वर्ब है actually. And what does she like, वो क्या लाइक करती है, गाना लाइक करती। गाना यहाँ वर्ब नहीं नाउन हो गया। ये एक्टिविटी है और इसी को हम क्या कहते हैं, जिरंड। अब यहां देखो ये जिरंड जो है किसका काम कर रहा है, ऑब्जेक्ट का काम कर रहा है। वहीं पे अगर आप सेंटेंस ये बना दो कि singing, singing is her hobby, singing is her hobby. अब यहां पे अगर मैं पूछूं आपसे कि सिंगिंग सेंटेंस का क्या है, क्या है सिंगिंग सेंटेंस का, सब्जेक्ट है भाई। सब्जेक्ट कौन बनता है, नाउन या नाउन के बराबरी का कोई, नाउन इक्विवेलेंट जिसे हम कहते हैं। आज तक हमारे ज्ञान में था कि नाउन का इक्विवेलेंट प्रोनाउन होता है, नाउन की जगह इस्तेमाल कर होता है, नाउन का रोल निभाता है। बट आगे आप वर्ब चैप्टर में पढ़ोगे, प्राइमर खत्म करने के बाद जब हम आगे बढ़ेंगे कि भाई यहाँ पे ये सिंगिंग जो है ये जिरंड है, ये जिरंड है, और जिरंड नाउन का ही इक्विवेलेंट होता है। तो यहाँ ये सिंगिंग सब्जेक्ट है, यहाँ ये सिंगिंग ऑब्जेक्ट है। सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट एक्शन नहीं होते। सब्जेक्ट तो जिसके बारे में बात हो रही, कोई पूछे उसकी हॉबी क्या है, ये इस व्हाट का जवाब है, सिंगिंग, गाना या गायन उसकी हॉबी है, बट वह गा रही है, वहां पे वो एक्शन हो गया। तो ये सब माइन्यूट डिफरेंसेस हैं। तो चलिए साहब, आपको क्लियर हो गया कि एक ही शब्द एडजेक्टिव एडवर्ब दोनों का काम कर सकते हैं, कोई उसमें दिक्कत नहीं है। अब आगे बचा हुआ है हमारे पास क्या, एडवर्ब के बाद आता है प्रेपोजिशन। बहुत बेसिक है, इसको समझने में तो खैर किसी को कोई दिक्कत नहीं है। प्रेपोजिशन यानी ये पहले पोजीशन होता है किसके, नाउन या प्रोनाउन के। तो जैसे ये कहा जाए कि She she was sitting in the room and she came into the room. ये सब बचपन से पढ़ रहे हो आप। The book is on the table. So ये सभी में ये जो शब्द लगे हैं ये क्या हैं? ये प्रेपोजिशन है। क्या है डेफिनेशन प्रेपोजिशन की? Preposition is a word that play that is placed before a noun और pronoun to show its relation with other words in the same sentence. तो प्रेपोजिशन किसी नाउन प्रोनाउन से पहले लग करके, राइट, उस नाउन प्रोनाउन का उसी सेंटेंस में इस्तेमाल हुए दूसरे शब्दों के साथ संबंध बताता है। ही वॉज, या नहीं, कोई नाम ले लो, फिर प्रोनाउन का भी एक एग्जाम्पल ले लेते हैं ना। तो, अ, Jatin was sitting beside her, Jatin उसके बगल में बैठा था। तो यहाँ क्या नजर आ रहा है? ये बिसाइड जो है ये आपका प्रेपोजिशन ही है, P R E P, P R E P लिख देता हूँ बस। और हर यहाँ पे क्या है? प्रोनाउन है। तो प्रेपोजिशन किसी नाउन या प्रोनाउन से, इन सभी में देखो नाउन का इस्तेमाल कर दिया, किसी नाउन प्रोनाउन से पहले लगता है और उसी सेंटेंस में इस्तेमाल हुए दूसरे नाउन प्रोनाउन से उसका संबंध बताता है। तो जब आप कह रहे हो she sitting in the room, यानी वो उस रूम में बैठी है, स्टैटिक पोजीशन का संबंध है, स्थिर अवस्था में बैठी है। But she came into the room जब आपने कहा, यानी इनटू लगा दिया, so here motion is involved. अब जो संबंध है वो थोड़ा मोशन का है। या मैं आपको कहूँ कि you are sitting before me, तो आप मेरे सामने बैठे हैं, और the book is on the table, इससे क्या पता लग रहा है कि किताब टेबल पर है, टेबल किताब पर नहीं है। कौन किसके ऊपर है ये पता लग रहा है इधर कि बुक जो है वो टेबल के ऊपर है। जतिन किसके बगल में बैठा था तो उसके बगल में बैठा था। तो ये क्लैरिटी हमें जरूर होनी चाहिए। अगर आप अधूरा ज्ञान रखेंगे यहाँ पे भी तो वो परेशान कर सकता है कि भाई एडजेक्टिव भी तो नाउन से पहले आता है, एडजेक्टिव भी तो नाउन से पहले आता है, लेकिन उसका काम नाउन को डिस्क्राइब करना होता है।
उसका काम नाउन को डिस्क्राइब, उसकी क्वालिटी बताना है। प्रेपोजिशन क्वालिटी नहीं बताता, ये संबंध बताता है कि जतिन और उसके बीच में क्या संबंध है। जतिन उसके बगल में बैठा है, ये उसकी पोजीशनिंग को बता रहा है, किस तरह के पोजीशन में है वो। तो this is the role of preposition. और आखिरी हमारे पास आता है कंजंक्शन, राइट। नाम से ही बता रहा है ये कॉन टुगेदर, जंक्शन जोड़ना, यानी वो शब्द जो दो वर्ड, दो फ्रेज या दो क्लॉज को ज्वाइन करे उसे कंजंक्शन कहते हैं, राइट। नितिन एंड, पूरा ही एंड लिख दूं, and Jatin are going to school. Her wisdom and your diligence will definitely give favorable results. She is brilliant, but she could not realize her potential this time. क्या परिभाषा बोली मैंने? कंजंक्शन वो शब्द होता है जो दो वर्ड, दो फ्रेजेस या दो क्लॉजेस को ज्वाइन करता है। तो यहाँ ये एंड किसको ज्वाइन कर रहा है? दो वर्ड हैं हमारे, नितिन एंड जतिन, ये वर्ड है। यहाँ ये एंड किसको ज्वाइन कर रहा है? शब्दों के समूह को हम फ्रेज कहते हैं, जिसका ज्ञान आप मंडे को लेंगे, राइट। आज वर्ड हम क्लियर कर रहे हैं, इसके क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और फ्रेज के कॉन्सेप्ट को समझेंगे। Noun phrase, adjective phrase, adverbial phrase क्या होता है, बट इतनी तो समझ आपको आई चुकी है। अब हर विजडम में दो शब्दों का समूह है, तो ये आपका नाउन फ्रेज हो गया, ये भी नाउन फ्रेज हो गया। दो सब्जेक्ट, नाउन फ्रेज क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि भाई सेंटेंस का सब्जेक्ट है ना, वर्ब से पहले आ रहा है, वर्ब से पहले जो आ रहा है वो सब्जेक्ट है, सब्जेक्ट एक शब्द है तो नाउन कहेंगे, शब्दों का समूह है तो नाउन फ्रेज कहेंगे, एज सिंपल। तो दो फ्रेजेस को ज्वाइन कर रहा है। और यहां आपने क्या देखा, शी इज ब्रिलियंट, ये क्लॉज है, ये क्लॉज है, सेंटेंस का पार्ट है, लेकिन पार्ट होते हुए भी इसका सब्जेक्ट वर्ब इसके साथ इंटैक्ट है। और ये आपका दूसरा क्लॉज है, इसका भी अपना सब्जेक्ट है और वर्ब है। तो और ये बट यहाँ पे क्या है, ये आपका कंजंक्शन है जो कि दो क्लॉजेस को ज्वाइन कर रहा है कि she is brilliant, वो ब्रिलियंट है, लेकिन इस बार वो अपना पोटेंशियल रियलाइज नहीं कर पाई, यानी जिस लेवल तक वो जा सकती थी, जैसा परिणाम लेके आ सकती थी, इस बार वो नहीं कर पाई, अपने पोटेंशियल को रियलाइज नहीं कर पाई। तो यहाँ पे ये दो क्लॉजेस को ज्वाइन करने का काम कौन कर रहा है, conjunction. And with this we are wrapping up our basic discussion of parts of speech, जहां पे हमने अपने सारे parts of speech, इंटरजेक्शन को छोड़ दिया, उसका कोई लेना देना भी नहीं, वो पता है आपको, ब्रेवो, अलास, हुर्रे, <laughs> वो तो बचपन से पढ़ा, इनमें दिक्कत होती है हमें, तो वो तो हाइट एंड इमोशन बताता है। बाकी ये सारे के सारे की समझ हमें बहुत ज़रूरी है और इनकी समझ हम अलग चैप्टर वाइज आने वाली क्लासेस में लेंगे, लेकिन क्योंकि अभी ये प्राइमर है, हम एक सेंटेंस को समझने की ताकत डेवलप कर रहे हैं, तो इसीलिए सारे parts of speech का क्या फंक्शन है एक सेंटेंस में, उनका क्या रोल होता है, ना कि डेफिनेशन रटना है या कुछ रटना है हमें। फंक्शन सभी का हमने समझ लिया कि नाउन क्या काम करता है, सेंटेंस का सब्जेक्ट, मेन वर्ब का ऑब्जेक्ट, प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट, राइट, सब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट और ऑब्जेक्ट का कॉम्प्लीमेंट। प्रोनाउन नाउन की जगह इस्तेमाल होते हैं तो वही रोल निभाएंगे। जहां हमें कंफ्यूजन थी थोड़ी प्रकाश हमने आज वहां पे थोड़ा प्रकाश डाला है कि आप समझ पाएं। एडजेक्टिव का काम क्या है, नाउन प्रोनाउन को डिस्क्राइब करना। वर्ब का काम आपने देख ही लिया, मेन वर्ब एक्शन वर्ड तब है जब वो मेन वर्ब है। जब is am are was verb के बाद कोई मेन वर्ब नहीं होता तो हम उन्हें स्टेटिव वर्ब या लिंकिंग वर्ब कह रहे होते हैं। और हैज़ have had के बाद अगर कोई मेन वर्ब है तब वो हेल्पिंग वर्ब कहे जाते हैं, अदरवाइज वो वर्ब ऑफ पोजीशन होते हैं, किसी चीज़ को रखने के लिए इस्तेमाल होते हैं। बाकी वर्ब की डिटेलिंग में तो हम बाद में जाएंगे, वर्ब तो पहचान ही लोगे आप। उसके बाद आई बात एडवर्ब की, क्लैरिटी आपको आई कि ऐसा नहीं कि जो सिर्फ वर्ब को डिस्क्राइब करे, एडवर्ब जो है वो वर्ब को भी डिस्क्राइब कर सकता है, वो एडजेक्टिव को भी डिस्क्राइब करता है, और वो एक सेंटेंस में इस्तेमाल हुए दूसरे एडवर्ब को भी डिस्क्राइब कर सकता है। उसके बाद आपने देखा प्रेपोजिशन, जो पहले पोजीशन हो किसी नाउन प्रोनाउन के और उसी में इस्तेमाल हुए, सेंटेंस में इस्तेमाल हुए दूसरे शब्दों के साथ उसका संबंध बताए, संबंध बोधक अव्यय कहते हैं उसे। और कंजंक्शन, जो जंक्शन बनाए, जोड़े दो शब्दों को, दो फ्रेजेस को, टू वर्ड्स, टू फ्रेजेस और टू क्लॉजेस, जो जो शब्द इनको ज्वाइन कर रहे हैं उन्हें कंजंक्शन कहा जाता है। तो अभी समझ को हम टेस्ट करेंगे मंडे की क्लास में, ठीक है। इन पे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे और उसके बाद फिर फ्रेज का कॉन्सेप्ट करेंगे, उस पे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, क्लॉज का कॉन्सेप्ट क्लियर करेंगे, उन पे क्वेश्चन सॉल्व करेंगे, फिर सेंटेंस को समझेंगे और फिर हम अपने चैप्टर के अकॉर्डिंग आगे शुरू करेंगे, like verb, noun, pronoun, adjective, adverb, ये सारे चैप्टर्स आपको डिटेल्ड मैनर में मैं पढ़ाऊंगा, ठीक है। So with this let's wrap up this session. I hope you must have enjoyed this session. This is my own house में माई क्या है, माई बिमलेश पजेसिव एडजेक्टिव है और ओन जो है वो एम्फेटिक एडजेक्टिव है।
So I hope you must have enjoyed the session. मजा आ रहा है कि नहीं आ रहा है? कुछ मामला साफ हुआ? बहुत अच्छे से पढ़ाई की आपने, अच्छा लगा मुझे। लास्ट के तीस मिनट में किसी ने कोई कमेंट नहीं किया है। बिल्कुल नीरज, बिल्कुल सब पता लग जाएगा और सब हमेशा के लिए पता लग जाएगा, जिंदगी में कहीं कोई दिक्कत नहीं आएगी। लोग कहते तो जरूर हैं कभी इन सब आ, कहानियों में मत फंस जाना, अरे grammar क्या पढ़ रहे हो, बैंकिंग में grammar थोड़े आती है, समझ में आ गई ना औकात हमारी। तो कोई अगर ऐसे समझाए तो उसके मुंह पे जवाब देना कि भाई तुम लल्लू लाल हो क्या, grammar नहीं आएगी तो तुम लिखोगे कैसे डिस्क्रिप्टिव पेपर, एस्से और लेटर। तो कोई अगर इस तरह का ज्ञान दे ना तो उसको मुंह पे जवाब देना, क्योंकि हमारा दिमाग अंधा टाइप का हो गया, हम सोचते ही नहीं है मतलब किसी चीज को, किसी ने कह दिया आंख बंद करके फॉलो करते हैं। मैं तो हर जगह लॉजिक डालता हूं, लॉजिकली सोचो ना। आपको लास्ट तीसरा चरण हमारा जीडी इंटरव्यू का है, जबान से सवा सेंटेंस नहीं निकलेगा, डिफिडेंट रहोगे, स्पोकन क्लास लगाने से बोलना शुरू कर दोगे क्या? हैं, लोग अलग अलग ज्ञान देते हैं, नहीं नहीं कोई बात नहीं, गलती बोलो, बोलना चाहिए। अरे हद है यार, अब थोड़ी बोलना चाहिए, अब नहीं बोलना चाहिए ना। बाईस साल, चौबीस साल, पच्चीस साल के हो गए हम, और हम गलत अंग्रेजी बोले बीस साल के, को, कोई भी उम्र है, अगर आप बोलो तो सही बोलो ना। छोटे बच्चे थोड़ी पांच साल के, नहीं कोई बात नहीं बेटा सीख रहा, गलतियां करेगा सुधर जाएगा। इस लेवल पे हम गलती करना अफोर्ड नहीं कर सकते। तो कचरे बिल्कुल साफ करेंगे, जो बोलेंगे साफ बोलेंगे, इस लेवल की क्लैरिटी लेके आएंगे कि कहीं कोई दिक्कत नहीं। जैसे मैंने आपको बताया ना कि इन्फिनेटिव के सारे एडवांस्ड स्ट्रक्चर हैं। अब V one plus I N G main verb भी है, वो वो एडजेक्टिव भी है और वो नाउन का भी रोल निभाता है। कब निभाता है, कैसे निभाता है, कंफ्यूज रहता है बच्चा इसमें। कब वो प्रेजेंट पार्टिसिपल बोलूं, कब जिरंड बोलूं, कब मेन वर्ब बोलूं, नहीं पता लग रहा, सब पता लग जाएगा। और हम इस बैच में इस बार थोड़ा चेंज करेंगे। पिछले बैचेस में grammar मैं बीच में कराता हूं, लेकिन इस बैच में मैं grammar स्टार्ट से करा रहा हूं, ठीक है। मतलब पहले हम जैसे कभी वोकैब कर लिया, फिलर्स कर लिए, क्योंकि वो सब एरियाज पूछे जाते हैं, बट अभी टाइम है ही हमारे पास, कोई दिक्कत नहीं है। और grammar आपकी हिली हुई भी हुई है, तो वहाँ से हम शुरुआत करेंगे, तो फिर बाकी के टॉपिक्स और आपको अच्छे तरीके से समझ में आएंगे। तो परेशान वैसे वो वैसे भी समझ में आ सकते हैं, बट कोई बात नहीं। इस बार इस बैच में एक अलग अप्रोच, वीओडी में अलग मिलेगा आपको, जो आपके पास लेक्चर है, वहाँ शायद हमने पैराजम्बल से शुरुआत करी थी, तो आपको पढ़ना है तो आप वो भी पढ़ सकते हो। इसीलिए देखो वीओडी इसीलिए इस बैच में अवेलेबल है, आपको पैराजम्बल पढ़ना है, आड वन आउट पढ़ना, वो सब वहाँ पे है पहले से। इस बैच में मैं हर बैच में सीक्वेंस बदलता हूँ थोड़ा बहुत, क्वेश्चंस नए आएंगे थोड़े, टॉपिक अलग हो सकता है, मतलब टॉपिक इन अ सेंस की उसकी जो शीट है वो अलग हो सकती है, तो अपडेशन हमेशा रहती है हर बैच के अंदर। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। और अब इस बात का ध्यान रखिएगा कि जो विंडो है हमारी डिस्काउंटेड फीस वाली वो खत्म हो जाएगी, राइट। तो सैटरडे संडे अपने दोस्त मित्रों को बताओ कि भैया मेरे कहने पर नहीं, तुम class देख लो, तुम class देख लो, फिर एडमिशन ले लो, कोई दिक्कत नहीं है, अवेलेबल है क्लासेस। मैं देखता हूँ, मैं ये दोनों क्लासेस भी फ्री ही करा दूंगा जो आज और कल हुई है। पहली तीन क्लासेस तो जनरली फ्री होती हैं, कि आप उनको समझाएं कि भाई देखो चीज़ें अगर क्लियर करनी है अपने लिए, अपनी अगली <laughs> जनरेशन के लिए, अपनी सफलता के लिए, क्योंकि ये सिर्फ एग्जाम पास करने तक नहीं, अंग्रेजी लोगों को बहुत डराती है, कॉन्फिडेंस से जुड़ा हुआ मामला है सीधा। आप चार अच्छे लोगों के बीच में नजरें बता बचाते हैं कि कहीं बोलना ना पड़ जाए, तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपकी क्लियर हो जाएंगी। फिर आगे बाकी सारी चीज़ें स्पीकिंग के लिए क्या है, आ, वो खैर मेरा वीओडी आता है, अभी तो खैर एडमिशन क्लोज है स्पोकन का, तो आ, वो नेक्स्ट मंथ से आ जाएगा। आपको और मन करेगा सीखने जानने का, आप उसमें आ सकते हैं। इंटरव्यू जीडी के लिए मैं डेफिनेटली एक लाइव बैच लेके आऊँगा अपने बैंकिंग स्टूडेंट्स के लिए, लेकिन जब उसकी ज़रूरत होगी, अभी तो आपको इस तैयारी की ज़रूरत है, तो इसी में सब कुछ तैयार हो जाएगा। इसी इसी को पढ़ने में, पढ़ना, सीखना, सुनना, बोलना, प्रेजेंट करना अपने आप को, you will get to learn each and everything. That's all for today's session. Thank you very much everyone. चलिए Pooja, thank you, thank you Satyam, Pooja, Bimlesh, Seema, Neeraj, thank you, thank you everyone.